हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है आपका नए लेक्चर में, ठीक है। तो आज हम कोऑर्डिनेशन का लास्ट लेक्चर कवर करने वाले हैं और आज Isomerism हम कवर करेंगे, ठीक। तो चलो पढ़ लिया जाए। Isomerism आज हम स्टार्ट कर ही दिया है और खत्म भी कर देंगे। Welcome बोल देते हैं सबको, देखो welcome, ठीक है। आज लग रहा होगा पंकज सर ब्लेजर पहन के आ गए। अभी क्या है भाई, एक पार्टी में जाना है तो अभी पढ़ा दें पहले, फिर जाएँगे, ठीक। आराम से समझेंगे सारी चीजें, ऐसा नहीं कि पार्टी में जाना है तो अपन जो है जल्दी जल्दी खत्म करेंगे, आराम आराम से पढ़ेंगे, कंप्लीट हो जाएगा, एक घंटे में आराम से कंप्लीट हो जाएगा ये टॉपिक, है ना। तो स्ट्रक्चरल Isomerism की अगर मैं बात करूँ, Isomerism में देखो दो पार्ट होते हैं, एक होता है तुम्हारा स्ट्रक्चरल और एक होता है क्या, स्टीरियो, ठीक। ध्यान से समझना जरा। अगर मैं स्ट्रक्चरल Isomerism की बात करूँ तो यहाँ पर हम जो फोकस करेंगे वो चार टाइप के Isomerism पर फोकस करेंगे। नंबर वन जो है वो है आपका कोऑर्डिनेशन, सेकंड है हाइड्रेट, थर्ड है लिंकेज और फोर्थ है आयोनाइजेशन, और एक हम लास्ट में पढ़ लेंगे लिगेंड Isomerism, ठीक है। बाकी बस अपना कवर हो जाएगा। देखो ये स्ट्रक्चरल की बात है, इसके बाद स्टीरियो भी आएँगे बेटा, है ना। तो अगर मैं इसको याद रखने का तरीका बताऊँ तो आप ऐसे याद रखो, कोहली, कैसे, कोहली Isomerism, इस तरीके से आप याद रखो, है ना। तो सीओ का मतलब क्या हो गया बेटा, कोऑर्डिनेशन। क्या हो गया, COORDINATION Isomerism. सेकंड है बेटा हाइड्रेट या सॉल्वेट Isomerism, हाइड्रेट या सॉल्वेट Isomerism. थर्ड है बेटा लिंकेज, कौन सा, लिंकेज। और फोर्थ है बेटा क्या, आयोनाइजेशन। तो एक एक करके इनको हम स्टडी करेंगे, बहुत आसान होते हैं, बहुत ही आसान होते हैं, ठीक है। तो एक एक करके हम स्टडी करेंगे, पेन कॉपी लेके बैठना, अच्छे तरीके से समझना सारी चीजें जैसे आप रेगुलर लेक्चर में समझते हो, ठीक है। आगे बढ़ रहा हूँ मैं, चलो नंबर वन स्टार्ट करते हैं, COORDINATION Isomerism. COORDINATION Isomerism की अगर मैं आपके सामने बेसिक डेफिनेशन लिखूं, क्या बेसिक डेफिनेशन लिख रहा हूँ, तो क्या है कि पहला पॉइंट ये, here cation and anion, cation and anion both are complexes, both are complexes, मतलब यहाँ कैटायन और एनायन दोनों ही क्या मिलेंगे बेटा, कॉम्प्लेक्स मिलेंगे, मतलब कैटायन भी ब्रैकेट में लिखा होगा और एनायन भी ब्रैकेट में लिखा होगा। Point number two, point number two क्या, arises when, arises when ligand, ligand और central metal atom, central metal atom is exchanged, मतलब या तो लिगेंड का एक्सचेंज कराओ या सेंट्रल मेटल एटम का एक्सचेंज कराओ। बहुत आसान है, जैसे एक एग्जांपल देखना, ठीक। मैं यहाँ से क्या कर रहा हूँ, इस अमोनिया को, एक अमोनिया को यहाँ से इधर लाऊँगा तो मुझे NO2 को यहाँ लाना है, कोऑर्डिनेशन नंबर फिक्स रखनी है और इस पर चार्ज भी फिक्स रखना है। जैसे यहाँ प्लस थ्री है, यहाँ माइनस थ्री है, तो इस पर मेटल पर चार्ज फिक्स रखना है। किस पर? मेटल पर। कितना आएगा सीओ पर? प्लस थ्री, यहाँ क्या आएगा? प्लस थ्री, ठीक है। तो इस पर सेंट्रल मेटल एटम की ऑक्सीडेशन नंबर सेम रखनी है और आपको लिगेंड यहाँ पर स्विच करने। कैसे, ध्यान से देखना। मैंने एक अमोनिया यहाँ भेजा, एक NO2 यहाँ लाऊँगा, तो CO NH3 कितने हो जाएँगे बेटा? पाँच, और एक NO2 यहाँ आ गया, ठीक। अब मैंने जैसे ही एक NO2 यहाँ लाया तो एक अमोनिया वहाँ भेजा, तो Cr NH3 और NO2 कितने हो जाएँगे तुम्हारे? पाँच हो जाएँगे। इस तरीके से अगर आपको और बनाने हैं तो आप क्या करोगे, यहाँ से एक अमोनिया और भेजो, एक NO2 और ले आओ, तो एक मैं ऐसा बना सकता हूँ क्या, इधर मैंने चार कर दिए, एक NO2 और उठा लाए और उस तरफ मैंने दो अमोनिया भेज दिए, तो Cr बड़ा NH3 whole twice NO2 four, ऐसा मैं लिख सकता हूँ क्या? बिल्कुल सही है। अब मैं एक अमोनिया उधर भेजता हूँ, एक NO2 इधर लाता हूँ, तो क्या आएगा? CO NH3 whole thrice NO2 whole thrice, ठीक ऐसा। और इधर क्या दिखेगा? Cr NH3 whole thrice और NO2 whole thrice. लेकिन अब मेरी बात सुनना, ये तुम्हें लेना ही नहीं है, एग्जिस्ट नहीं करेगा। क्यों? मुझे एक बात बताओ, अगर मैं सीओ की ऑक्सीडेशन नंबर निकालने जाऊँगा तो सीओ की जब ऑक्सीडेशन नंबर निकालने जाऊँगा तो ये प्लस थ्री आपकी ऐसे ही आ जाएगी इतने में ही। देखो अगर मैं इतना पार्ट उठाता हूँ तो देखो जरा, x plus three into zero plus three into minus one is equal to, मुझे इसे न्यूट्रल बनाना पड़ेगा तभी तो ऑक्सीडेशन नंबर तुम्हारी प्लस थ्री आएगी। और ऐसा कैसे हो सकता है कि दो कॉम्प्लेक्स हो और वो दोनों न्यूट्रल हो, है ना? दो कॉम्प्लेक्स न्यूट्रल कैसे हो सकते हैं? एक कैटायन और एक एनायन तो होगा ही होगा ना। इसका मतलब ये अगर आप आइसोमर इसका लेते हो कोऑर्डिनेशन आइसोमर, तो ये एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, इसलिए इसको नहीं लेना। लेकिन इसके बाद आप बनाओगे तो एग्जिस्ट कर जाएगा। कैसे? आप एक अमोनिया उधर भेजोगे, एक NO2 यहाँ लाओगे, तो ये तुम्हारा फिर कैटायन बन जाएगा और ये तुम्हारा एनायन बन जाएगा। मतलब अब आपका सेंट्रल मेटल एटम को सीआर को पहले लिखना पड़ेगा, मैं लिख के बता रहा हूँ। ये तो एग्जिस्ट नहीं करेगा, लेकिन अगला जैसे ही आप बनाओगे तो ऐसा दिखेगा सीआर, भाई NH3 वहाँ चार हो जाएँगे, भाई एक अमोनिया और भेज दिया तो NH3 चार हो जाएँगे और NO2 कितने हो जाएँगे आपके, दो हो जाएँगे, ठीक, इस तरीके से। और यहाँ से, यहाँ से तुमने भेजा है, मतलब यहाँ अमोनिया, अमोनिया यहाँ दो बचेंगे और NO2 कितने होंगे आपके, चार होंगे, ठीक है, इस तरीके से। तो अब आपका कैटायन और एनायन स्विच हो चुका है। मतलब आप बेसिक चीज समझो, आपको एक लिगेंड वहाँ भेजो, वहाँ से एक लिगेंड उठाते जाओ, मतलब एक अमोनिया वहाँ भेजा, एक अमोनिया आप ले आए, ठीक, फिर भेजा, फिर ले आए, लेकिन ये वाला एग्जिस्ट नहीं करेगा तो इसको आपको हटाना होगा, ये एग्जिस्ट करेगा, इसके बाद वाला एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। तो आप इस तरीके से बना बना के देख सकते हो। एग्जाम में बनाने के लिए तो बहुत रेयरली ही क्वेश्चन आएगा, आपको पूछेंगे कौन सा Isomerism इसमें एग्जिबिट करेगा, ठीक है। तो आप बता देना इसमें कौन सा Isomerism एग्जिबिट करेगा, COORDINATION Isomerism. दो कॉम्प्लेक्स होंगे, ठीक, और उनमें लिगेंड की आप स्विचिंग करवा सकते हो, बहुत आसान है, ठीक। बाकी मैंने आपको एक बेसिक चीज और बता दी कि अगर बनाने हो तो आप इस तरीके से बना के देख सकते हो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला है बेटा हाइड्रेट या सॉल्वेट Isomerism. कौन सा? हाइड्रेट या सॉल्वेट Isomerism. कब होता है ये, ध्यान से सुनना जरा। हाइड्रेट या सॉल्वेट Isomerism होता है when, when water is act as ligand as well as water of crystallization, water of crystallization, crystallization मतलब तुम ऐसा भी बोल सकते हो कि वाटर और काउंटर आयन एक्सचेंज हो जाएँ, ऐसा भी बोल सकते हो। क्या? वाटर और काउंटर आयन एक्सचेंज हो जाएँ, करके देखें, ध्यान से देखना जरा, ठीक। आप ये पॉइंट भी लिख सकते हो और ये भी लिख सकते हो, क्या? Water is exchanged, exchange with counter ion, with counter ion, मतलब वाटर और काउंटर आयन को तुम बेटा एक्सचेंज कर दो। कैसे, ध्यान से देखिएगा। मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, सीआर, मैंने एक पानी बाहर फेंक दिया, कितने बचेंगे, पाँच। कोऑर्डिनेशन नंबर ऑक्सीडेशन नंबर फिक्स रखनी है आपको, ध्यान रखना। एक सीएल उठा के ले आओ अंदर, तभी तो कोऑर्डिनेशन नंबर छह बनेगी। एक वाटर बाहर भेज दो इस तरीके से, ऐसा, ठीक। और बना सकते हो, देखो सीआर एच टू ओ एक और बाहर कर दो, चार बचेंगे, सीएल, अच्छा यहाँ पर दो सीएल तो रह ही गए, ये तो छोड़ ही दिए, यहाँ एक सीएल आए थे ना तो दो सीएल बचेंगे, डॉट एच टू ओ है ना, ऐसा दिखेगा, ठीक। यहाँ देखना सीआर, एक वाटर आपने बाहर फेंका, चार बचे, एक सीएल अंदर ले आओ, कोऑर्डिनेशन नंबर छह दिखा देना, और सीएल डॉट कितने एच टू आ जाएँगे, एक पहले था एक और आ गया। इसी तरीके से आप एक और कर सकते हो, सीआर एच टू ओ कितने आ जाएँ, यहाँ पर कितने कर दो तुम, तीन, और तीनों सीएल को अंदर ले आओ, मतलब वाटर एज अ लिगेंड भी काम कर रहा है और एज अ वाटर क्रिस्टलाइजेशन भी काम कर रहा है, तो ये आपस में क्या होंगे, हाइड्रेट आइसोमर होंगे। मतलब इस तरीके से आप सोच सकते हो कैसे आपको करना है। वाटर बाहर फेंक के सीएल अंदर ले आओ, है ना, तो वाटर लिगेंड और वाटर क्रिस्टलाइजेशन दोनों की तरह काम कर रहा है। अगला देखो लिंकेज। लिंकेज कब आते हैं? अराइजेस when, arises when ambident, कौन सा? एम्बिडेंट लिगेंड। कैसा लिगेंड बेटा? एम्बिडेंट लिगेंड इज प्रेजेंट। जब एम्बिडेंट लिगेंड प्रेजेंट होता है तब ये जनरेट होते हैं। जैसे यहां देखो आप, एससीएन भी एम्बिडेंट है और NO2 भी एम्बिडेंट है, मतलब अगर मैं इसका एक आइसोमर बनाना चाहूं तो मैं ऐसे बना सकता हूं, एससीएन को लिख सकता हूं एनसीएस, ठीक, और यहां क्या लिख दूं मैं, NO2 को वैसे ही लिख दूं, कोई दिक्कत नहीं। आप एक, एक लिगेंड लेकर उसके दो बना सकते हो, मतलब SCN NCS, NO2 को वैसे ही रखो। और क्या सोच सकते हो, देखो CrH2O4, ध्यान से देखना जरा, मैंने ये एनसीएस ऐसे ही रखा, लेकिन NO2 को मैं क्या लिख सकता हूं, ONO लिख सकता हूं, ठीक, इस तरीके से ऐसा दिखा सकता हूं। और क्या कर सकता था मैं, एससीएन को ऐसे ही रखता, NO2 को ONO लिख देता, ठीक, मतलब इस तरीके के आप वेरिएशन बना सकते हो। आप तो बस ये समझ लो लिगेंड अगर एम्बिडेंट हुआ तो लिंकेज Isomerism होगा, और बनाने तो आप इसके बना सकते हो, आप एक्सचेंज करके दिखा सकते हो, एक्सचेंज करके नहीं सॉरी, आप लिगेंड को अलग-अलग कनेक्टिविटी से दिखा सकते हो। जैसे यहां सल्फर डोनर है, यहां नाइट्रोजन डोनर है, यहां नाइट्रोजन डोनर है, यहां नाइट्रोजन डोनर है, यहां ऑक्सीजन डोनर है, इस तरीके से आप दिखाते हो, है ना। तो एग्जाम में वैसे भी देखो बेटा बड़ा आसान क्वेश्चन आता है, कौन सा Isomerism एग्जिबिट कर रहा है या which of the following exhibit linkage Isomerism. आप बस ये देख लेना लिगेंड तुम्हारा क्या होना चाहिए, एम्बिडेंट, बस खत्म कहानी, है ना। अगला देखो, अगर मैं आयोनाइजेशन आइसोमर की बात करूं, क्या arises when, arises when different counter ions are present, different counter ions, different counter ions are present. तो काउंटर आयन यहां पर क्या होंगे बेटा, डिफरेंट होंगे, तो कौन सा आइसोमर होगा आपका, आयोनाइजेशन। ध्यान से देखो, मैंने यहां से एक बीआर को बाहर कर दिया और सीएल अंदर ले लिया, ऐसा बनेगा। देखो अगर मैं आपसे इसके आयन पूछूं कि जरा इसको एक्वा सॉल्यूशन में डालना, जैसे ही तुमने इसको पानी में डाला तो इसके आयन क्या बनेंगे, ध्यान से देखना, ये बनेगा प्लस और क्या मिलेगा, सीएल माइनस, और इसके आयन क्या मिलेंगे बेटा, CONH3, कितने लगे हैं बेटा, चार, BrCl, और इस पर क्या आ जाएगा प्लस, और क्या मिल जाएगा, Br नेगेटिव मिल जाएगा। ध्यान से देखो, यहां Cl नेगेटिव, यहां Br नेगेटिव। अगर मैं इसकी रिएक्शन सिल्वर नाइट्रेट से करा दूं, ध्यान से सुनना, सिल्वर नाइट्रेट से, तो Cl नेगेटिव कहां जाएगा, Ag प्लस के साथ, क्या बना लेगा, क्या बना लेगा? एजीसीएल का व्हाइट पीपीटी बना लेगा। एजीसीएल का क्या बना लेगा? व्हाइट पीपीटी बना लेगा बेटा। और यहां पर, कहां पर? यहां पर अगर आप सिल्वर नाइट्रेट डालोगे तो जो बीआर नेगेटिव निकला है वो एजी प्लस के साथ एजीबीआर का बना लेगा पेल येलो पीपीटी, मतलब डिफरेंट काउंटर आयन मिलेंगे और उसको आप एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई कर सकते हो, मतलब रिएक्शन से वेरीफाई कर सकते हो कि अच्छा डिफरेंट आयन मिले, मतलब अलग-अलग टाइप का प्रेसिपिटेट या अलग-अलग रिएक्शंस होंगी आपकी, है ना। तो डिफरेंट काउंटर आयन आपको मिलेंगे यहां पर, किसमें? आयोनाइजेशन, मतलब लिगेंड और काउंटर आयन एक्सचेंज हो जाएंगे, ये ध्यान रखना, ठीक है। चलें आगे, एक लिगेंड Isomerism और समझ लो। जब लिगेंड खुद ही Isomerism करने लगे, है ना, तो लिगेंड एक्ट एज या लिगेंड शोज Isomerism, मतलब लिगेंड ही Isomerism शो करने लगे, जैसे Isomerism, जैसे ये देखो जरा, ये लिगेंड है और ये लिगेंड है, इसको बोलते हो पीएन, बताया था मैंने, ठीक है, पीएन प्रोपिलीन डायमीन, पीएन, और ये ट्राईमिथिलीन डायमीन, मतलब टीएन लिख सकते हो इसको, पीएन टीएन, याद करो। तो अगर मैं यहां पर कोई मेटल ले आऊं, सपोज मैंने कोई मेटल एम ले आया, तो ये अपना लोन पेयर इसको देगा, ये अपना लोन पेयर इसको देगा, ठीक। तो यहां डोनेशन ऐसे हो रहा है और लिगेंड में ही आइसोमर हो रहा है, पोजीशन आइसोमर आप बोल सकते हो इसको, है ना। तो इसमें लिगेंड में ही क्या हो रहा है, Isomerism, तो ये क्या हो गया, लिगेंड Isomerism हो गया, ठीक है। तो बहुत आसान है, इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको स्किप भी कर सकते हो। चार Isomerism बहुत ध्यान से याद रखना है, एनसीईआरटी इसको फॉलो करती है कोहली Isomerism को, ठीक है। बाकी एक मैंने बता दिया। इसके अलावा कोऑर्डिनेशन पोजीशन या पॉलीमराइजेशन आइसोमर जो कि ट्रू Isomerism नहीं होता वो भी होते हैं, लेकिन उनको पढ़ने की जरूरत नहीं है भाई, जो एग्जाम में आने नहीं उसको क्यों पढ़ रहे जबरदस्ती। उसके अलावा बाकी चीजें पढ़ लो ना, एग्जाम में नंबर आ जाएंगे, ठीक है। चलो बेटा, ये तो बात हो गई अपनी स्ट्रक्चरल की। अब चलते हैं अपन स्टीरियो पर। किस पर? स्टीरियो पर। ध्यान से देखना, स्टीरियो में बेटा दो चीजें होती हैं, एक होता है ज्योमेट्रिकल और एक होता है ऑप्टिकल, ठीक है। ध्यान से समझना, एक ज्योमेट्रिकल और एक ऑप्टिकल। अब यहां से थोड़ी कहानी आपकी अच्छी आने वाली है। देखो, अगर मैं कोऑर्डिनेशन नंबर चार की बात करूं टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में, ठीक, तो मैं लिख रहा हूं does not exhibit GI, does not exhibits GI. अब बेटा ऐसा क्यों होता है, जीआई एग्जिबिशन क्यों नहीं होता? क्योंकि जो तुम्हारा टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है, मान लो मैंने यहां पर इस तरीके से ऐसा बना दिया, ये ए बना दिया, ये बी, ये सी और ये डी, ये एंगल तो आपका 109.5 डिग्री है, तो रिलेटिव एंगल इसका तो सेम ही है ना। कोई भी दो लिगेंड ले लो, 109.5 है, मैं आपको दिखा भी देता हूं, कहां गए मेरे मॉडल, देखो मैं आपको दिखा रहा हूं, ध्यान से देखना, एक बार देख लोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा। टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है, ठीक है। टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में आपके पास जीआई एग्जीबिशन नहीं होता। देखो मैं एक बार बना के दिखा दूँगा ना तो आपको समझ में आ जाएगा। टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री बेटा सोच लो कैसी होती थी, देखना जरा, ये है आपकी टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री, देखना बहुत ध्यान समझ लेना जरा, है ना। ये तुम्हारी टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है बेटा ये, ठीक है। अब ये टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है तो बीच में तुम्हारा मेटल एटम है, ये तुम्हारे लिगेंड लगे हैं। अब मेरे को बताना जरा, अगर मैं यहाँ से इस लिगेंड को हटा दूँ, ठीक है, ये लिगेंड मैंने हटा दिया, इसको मैं यहाँ लगा दूँ, तो क्या ये नई ज्योमेट्री बनी? बताओ जरा, क्या ये नई ज्योमेट्री बनी? नहीं बनी ना, वही आ गए वापस वहीं पे, ठीक है। अब आप बोलोगे सर ये चारों लिगेंड आपने सेम लगाए, एक आध अलग करके बताओ, चलो अलग कर लो, ठीक है लो। अगर इसको मैंने अलग कर दिया, देखो जरा ऐसा हो गया, मान लो एक लिगेंड मैंने अलग लगा दिया, दिख रहा है मस्त, हाँ ये लिगेंड मैंने अलग लगा दिया, तो अगर मैं इसको हटा के, ध्यान से देखना, इसको हटा के यहाँ लगाऊँ, देखो यहाँ लगाऊँ और इसको हटा के यहाँ लगाऊँ, तो बेटा कनेक्टिविटी तो सेम ही है ना, देखो समझ लो जरा, क्या ये नई ज्योमेट्री है? अरे बेटा नई ज्योमेट्री थोड़ी है, ऐसे पकड़ लो भाई, सेम ही वहीं आ गए ना, आप कैसे भी पकड़ लो, ज्योमेट्री तो वही है ना, आप कहीं से भी देखो, आप नीचे से देखो, आप ऊपर से देखो, ऐसे देखो, ऐसे, कनेक्टिविटी सेम है ना, इसका मतलब जीआई एग्जीबिशन नहीं होने वाला। किसमें? कोऑर्डिनेशन नंबर 4 में कोई नई ज्योमेट्री नहीं मिलेगी ना। आप कोई भी दो लिगेंड को स्विच करोगे तो नई ज्योमेट्री कहाँ मिलेगी? यहाँ मैंने चारों अलग लगा रखे हैं, चाहे आप सेम लगा लो, चाहे डिफरेंट लगा लो, दो सेम दो डिफरेंट लगा लो, तीन सेम एक डिफरेंट लगा लो, एक सेम तीन डिफरेंट लगा लो, मतलब आप कुछ भी कर लो, रिलेटिव एंगल तो 109.5 ही है ना दो लिगेंड के बीच का, तो आप लिगेंड को स्विच करोगे तो ज्योमेट्री तो वही रहेगी, चेंज थोड़ी होगी, है ना। तो कोऑर्डिनेशन नंबर 4 में एग्जीबिशन नहीं होता है। अब चलो जरा, जीआई कोऑर्डिनेशन नंबर 4 के स्क्वायर प्लेनर में एग्जिबिट करता है। कैसे? ध्यान से देखना जरा, इसमें एग्जिबिट करता है कब? जब मैं यहाँ पर एक एम लगा दूँ और इधर ध्यान से देखो, इधर इधर मैंने मान लो ए लगा दिया, यहाँ इधर बी लगा दिया, ठीक है, इधर ए लगा दिया, इधर बी लगा दिया। तो ध्यान से समझना जरा बात को, है ना, इसको समझने की जरूरत है हमें, ध्यान से समझना। ये क्या होगी बेटा? स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री, इसी को बोलोगे स्क्वायर प्लेनर। तो बेटा ये स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री हो गई। अब इस स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री में दो सेम टाइप के लिगेंड के बीच में अगर 90 डिग्री एंगल हो, जैसे इससे भी देख सकते हो और आपकी इच्छा है इससे देख लो, जैसे ए और ए के बीच में 90, बी और बी के बीच में 90, कोई भी एक होता तब भी हम आप उसको, आ, डिसाइड कर सकते हो कि वो कौन सा फॉर्म है। अगर ये मान लो बी है, ये सी भी कर देता मैं, तो यहाँ से 90 देख के आप बता देते क्या कि when, when angle between, Angle between same type of ligands, when angle between same type of ligands, अगर सेम टाइप के लिगेंड के बीच में एंगल 90 डिग्री है तो उसको बोलते हैं बेटा सिस फॉर्म। क्या बोलते हो? सिस फॉर्म बोलते हो। क्या नाम है इसका? सिस फॉर्म। तो ये क्या है बेटा? सिस फॉर्म है, ठीक है। अगर मैं आपके सामने ऐसा बनाता, ध्यान से देखना, एम ऐसा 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 ऐसा, ए ए बी और बी। अब देखना जरा, जब सेम टाइप के लिगेंड के बीच में, पहली बात तो स्क्वायर प्लेनर है, सही बात है, क्या है ये स्क्वायर प्लेनर। जब सेम टाइप के लिगेंड के बीच में एंगल तुम्हारा क्या हो, देखो जरा, चाहे तुम इससे देख लो ए और ए से 180, चाहे तुम देख लो बी और बी से 180, है ना। तो when, when angle between, angle between क्या, when angle between same type of ligands, same type of ligands, जब angle between same type of ligands कितना हो 180, तो उसका नाम क्या होता है बेटा? ट्रांस। क्या? ट्रांसफॉर्म। बात समझ रहे हो क्या कह रहा हूं मैं? तो सिस और ट्रांस डिसाइड करना है तो कैसे करोगे? कोई भी दो लिगेंड आ जाए, ऐसा नहीं कि दो दो के दो पेयर हो, ए ए होता, ये बी सी होता, अलग हो जाता, तब भी अपन इसको ट्रांस बोल सकते थे ए और ए के रिस्पेक्ट में, है ना। तो ये कौन सा फॉर्म होता है बेटा? सिस फॉर्म, दिख रहा है सही से? और ये क्या होता है बेटा? ट्रांसफॉर्म। समझ गए बात को? ऐसा होता है, ठीक। तो स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री में हम इस तरीके से बताते हैं, ठीक। ध्यान से देखना, अब आपको आगे बढ़ रहा हूं मैं, इसको नोट कर लो अच्छे से पॉज करके, है ना। अब मैं यहां पे कुछ कॉम्प्लेक्स लिख रहा हूं जो आपको पहले से पता होंगे तो अच्छा रहेगा, और उसके जीआई कितने बनेंगे, नंबर ऑफ ज्योमेट्रीज कितनी बनेंगी, ध्यान से देखना जरा। पहले मैं आपको बता देता हूं, एक बार दिखा देता हूं जो अभी तक मैंने समझाया, ताकि आपके दिमाग में घुस जाए बात जो मैं समझाना चाह रहा था, ठीक है। ध्यान से देखना, स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री बना रहा हूं मैं, तो आपको क्लियर दिमाग में घुस जाएगी बात, एकदम बढ़िया ज्योमेट्री दिखेगी, मजा आ जाएगा, ठीक है। ऐसा देखना जरा ध्यान से, खाना भी बहुत खाऊंगा मैं आज। <laughs> देखना ऐसा दिखेगा, देखो कहां गया ये, देखो ये वाला पता है कौन सा है, ये आपके सामने ये लिखा हुआ है, दिख रहा है सही सही? ये ए और ए हो गया, ये बी और बी हो गया, सेम टाइप के लिगेंड के बीच में 90 डिग्री है, ठीक, इधर 90 डिग्री है, ये इसका हो गया। मुझे ट्रांस बनाना है तो इसको मैं हटा के यहां लगा दूं और इसको हटा के मैं यहां लगा दूं, ध्यान से देखना ऐसा दिखेगा। तो ये कौन सा फॉर्म हो गया बेटा? ट्रांसफॉर्म हो गया, ठीक है। ये अपोजिट हो गए, ये अपोजिट हो गए। अब इसमें से कोई भी एक पेयर होता तो काम चल जाता। मान लो मैं कोई अलग लगा देता हूं, सपोज आपके सामने कोई ऐसा आता है, अलग लगा दिया मैंने, देखना, मान लो मैंने ऐसा लगा दिया, देखो दिख रहा है, ए और ए अपोजिट है, लेकिन ये बी और सी अलग कर दिए मैंने, तो भी मैं इसको ट्रांस बोलूँगा ना इसके रिस्पेक्ट में। अगर मैं इसको अलग कर देता, अगर मैं इसको अलग कर देता, ऐसा लगा देता, देखना जरा, ऐसा कर देता, तो बेटा अब तुम इसको सिस ट्रांस नहीं बोल सकते। क्यों? सेम टाइप के लिगेंड थोड़ी हैं, ये चारों अलग-अलग मैंने कर दिए, ये मैंने चारों अलग-अलग कर दिए, है ना। तो समझ गए बात को, सिस ट्रांस कैसे देखते हैं। अब मैं आपको ये सारी चीजें यहाँ दिखा रहा हूँ, देखो M A to B two, ठीक है, ध्यान से देखना, M A to B two, तो जो मैंने पहले बनाया था वो ए टू बी टू वाला, अच्छा ए टू बी टू तो कर लिया हमने, देखो यही है M A to B two. अब ये ए और बी क्या है पूछो तो जरा सर से, क्या है ये बेटा? ए और बी हैं आपके, ए एंड बी हैं मोनोडेंटेड लिगेंड। क्या है ये? मोनोडेंटेड लिगेंड, मोनोडेंटेड लिगेंड है ये। जैसे यहाँ मैं एक एग्जांपल से बता रहा हूँ, प्लेटिनम ऐसा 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 ऐसा, C L C L, ammonia ammonia ऐसा लगा दिया। ये सिस का एक एग्जांपल लिख, लिख सकते हो आप, जिसको सिस प्लेटिन बोलते हैं, ठीक। और ये ट्रांस प्लेटिन बना सकते हो। यहाँ मैं क्या कर दूँ, प्लेटिनम, ठीक है, प्लेटिनम सी एल सी एल, और यहाँ क्या कर दिया, अमोनिया अमोनिया। तो यहाँ नाइट्रोजन और सी एल अपना लोन पेयर किसे दे रहे हैं, प्लेटिनम को दे रहे हैं, तो ये ट्रांसफॉर्म हो गया, ठीक है। तो ये तो मैं आपको दिखा चुका हूँ, अब मैं आपको और बताता हूँ। तो इसका बताओ जरा जीआई कितने लिखूँगा, दो लिखूँगा, नंबर ऑफ जीआई, ठीक। अब ए टू बी सी के बताना आप, ठीक है, ए टू बी सी मतलब दो सेम टाइप के और एक अलग टाइप का, ठीक है, दो सेम टाइप के और दो अलग टाइप के, है ना, ऐसा है, दो सेम और दो अलग, मतलब ए टू, ध्यान से देखना, ए टू बी सी बनाना तो ए टू हो गया और ये बी सी हो गया, ठीक है, ऐसा देखना जरा ध्यान से, मैं आपको बना के बता रहा हूँ। ये आपकी स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री है, ठीक। ए टू, ये बी मान लो, ये सी मान लो, ये मेटल हो गया। ये लिगेंड अपने अपने लोन पेयर सेंट्रल एटम को दे रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया बेटा ए टू बी सी का, ठीक। अब इसकी एक ज्योमेट्री और बन सकती, कैसी? इसको मैं सिस फॉर्म बोलूँगा, क्यों? 90 डिग्री एंगल है इनके बीच का। इसको हटा के, इसको हटा के स्विच करके मैं दिखाऊँगा तो एक नई ज्योमेट्री बनेगी, जिसको मैं क्या बोलूँगा बेटा, क्या बोलूँगा? ट्रांसफॉर्म बोलूँगा इसको। देखो सामने से क्या बोलूँगा मैं इसको, ट्रांस बोलूँगा ना, ये अपोजिट आ गए, तो बेटा दो ही बनेंगे, इसके अलावा और कोई नहीं बनेगा। तो इसके भी बेटा दो बने, ठीक। अब देखना जरा ध्यान से देखते जाना, M A B C D, अगर मैं बेटा चारों अलग कर दूँ, ध्यान से देखना जरा, अगर मैं चारों को अलग कर दूँ जैसे ऐसा।
देखो मेरे पास सेंट्रल एटम बीच में है, ठीक, ये चारों लिगेंड अलग हैं, ठीक। तो आप ध्यान से देखना कैसे कैसे कर सकता हूं। इस रेड वाले के अपोजिट क्या है, ये वाला है स्काई ब्लू बोल देता हूं मैं इसको, है ना। इस रेड वाले के अपोजिट स्काई ब्लू है, ठीक है। मैं इसको उठा के यहां, इसको उठा के यहां रख दूं तो नई ज्योमेट्री बनेगी, क्यों, रेड के अपोजिट पर्पल आ जाएगा, ठीक। एक और क्या हो सकता है, इसको उठा के यहां और इसको उठा के यहां रख दूं तो ग्रीन और रेड अपोजिट आ जाएंगे, और एक ज्योमेट्री ये है, मतलब टोटल इसकी ज्योमेट्री कितनी बनेगी बना के देख लेते हैं, है ना। जैसे एक तो ये हो गई, दूसरी यहां लाओगे, तीसरी यहां लाओगे, तीन आएगा मेरे ख्याल से, देख लेते हैं। जैसे M A two B two का यहां क्या बनाऊंगा मैं, M A A B B, देखना बी बी, और क्या बना सकता हूं, एम ए और ए अपोजिट और बी और बी अपोजिट, दो बने। M A to B C का कैसा, एम ए ए यहां बी सी, और क्या कर सकता हूं, एम ए ए यहां सी कर दूं और यहां बी कर दूं, देखो इसके दो हो गए। एम इसके, इसको थोड़ा नीचे कर लेते हैं, ये तो दो ऊपर वाले हो गए, इसको ले लेते हैं। एम ए बी सी डी देखना इसका, M A B C D, M A B C D. अब देखो इसको इसको स्विच कर दो दूसरी ज्योमेट्री, इसको इसको स्विच कर दो तीसरी ज्योमेट्री, है ना, तो तीन आएगा इसका आंसर। कैसा, एम ऐसा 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 ऐसा, ए यहां सी था अब बी कर दो, इधर सी कर दो, ये डी हो गया। और क्या हो सकता है, एम ए और डी अपोजिट कर दूं, ठीक है, इधर सी रहने दूं और इधर बी रहने दूं, ऐसा। देखो ए के अपोजिट सी, ए के अपोजिट बी और ए के अपोजिट डी, देखो ऐसा है ये, देख लो जरा एक बार, जो मैंने बनाया ना यहां पर वो ऐसा है, ठीक है। काफी गंदे गंदे डायग्राम लग रहा है, अभी मैं हटा भी दूंगा, बस समझाने के लिए बता रहा हूं। इसके अपोजिट स्काई ब्लू, इसके अपोजिट पर्पल लगा सकते हो इन दोनों को स्विच करके, और इसके अपोजिट ग्रीन लगा सकते हो इन दोनों को स्विच करके, है ना। तो इसका तीन आएगा, मैं इसको हटा रहा हूं बनाने के लिए, बस ऐसे ही बता दिया समझाने के लिए, ठीक है। तो इसके कितने आएंगे बेटा, तीन। अब सुनना जरा ध्यान से, M A B whole twice, देखो ये ए बी सी डी जो इंडिविजुअल लिखे हैं, ध्यान से मैं यहां लिख देता हूं, ये ए लिखूं मैं कभी, कभी मैं सिंपल बी लिखूं, कभी मैं सिंपल सी या डी लिखूं, तो ये सब क्या होते हैं बेटा, मोनोडेंटेड लिगेंड। क्या होते हैं, मोनोडेंटेड लिगेंड है ये, मोनोडेंटेड लिगेंड है अगर मैं कभी ऐसा लिखता हूं तो। अब जैसे मैंने यहां पर क्या लिखा, ए बी होल ट्वाइस लिखा, क्या लिखा, ए बी होल ट्वाइस, तो ये क्या है बेटा, ए बी होल ट्वाइस का मतलब है अनसिमेट्रिकल। क्या है बेटा, अनसिमेट्रिकल अनसिमेट्रिकल क्या? डाइडेंटेट लिगेंड। अनसिमेट्रिकल डाइडेंटेट क्या है ये? लिगेंड है। जैसे कोई एक अनसिमेट्रिकल डाइडेंटेट बता दो, ग्लाइसिनेट, याद करो ग्लाइसिन जैसा ग्लाइसिनेट होता है ना, कैसा? C H two, C O negative और एन एच टू, मतलब डाइडेंटेट तो होगा, डोनर साइड दो होंगी, दोनों अलग होंगी। जैसे यहां डोनर साइड एक नाइट्रोजन और एक ऑक्सीजन, दोनों डोनर साइड बेटा अलग अलग हैं, समझ रहे हो बात को? तो ये अनसिमेट्रिकल डाइडेंटेट लिगेंड है। ए बी होल ट्वाइस मत लिखो, सिर्फ ए बी लिख लो, है ना, ए बी है अनसिमेट्रिकल, वो दो बार लगा है, ठीक है। अब ध्यान से देखना जरा, मैं इसको कैसे बना सकता हूं। M A B whole twice है, देखो एम, देखना जरा ध्यान से, एम ऐसा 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 ऐसा, ए बी ये एक दूसरे से जुड़े होंगे, ए बी ये एक दूसरे से जुड़े होंगे, ऐसा बना सकता हूं। और एम, ध्यान से देखना जरा, यहां ए बी लिखा मैंने, अब मैं क्या कर सकता हूं, यहां बी ए कर दूं, ठीक है। तो ये आप ए से देख लो, ये 90 डिग्री एंगल मिल रहा है और ए और ए के बीच में 180 मिल रहा है, तो सिस ट्रांस बोल सकते हो आप, समझ गए? इस तरीके से होता है। मैं आपको दिखा देता हूं, इसी में बनाने की कोशिश करता हूं मैं, बन तो जाना चाहिए वैसे, चलो बना के देख लेते हैं तो आपको अच्छा लगेगा। डाइडेंटेड है ये, है ना, पर्पल रेड और पर्पल रेड, बन जाएगा बन जाएगा बन जाएगा बन जाएगा। क्या बात है पंकज सर, क्या सोच लेते हो आप। देखो कैसा बनेगा, ऐसा बनेगा, जब बनेगा ना मजा आ जाएगा। देखो और क्या चल रहा है सब जीवन में, देखो ऐसा है बेटा, ऐसा है। देखो ये है सेंट्रल एटम बीच में लगा है, ठीक, ये सेंट्रल एटम बीच में येलो वाला, ये ए बोल दो, ये बी बोल दो, तो ए बी ऐसा बनाया है और ए बी ऐसा बनाया है। देखो कौन सा है ये वाला, ये वाला देख लो जरा एक बार, ये वाला मैंने पकड़ रखा है, ये ए बी ए बी, ठीक। अब मैं क्या कर रहा हूं, इधर तो ए बी रहने दूं, ये वाला, ये बी ए कर देता हूं, तो कैसा दिखेगा, इसको स्विच कर दो लिगेंड को, कनेक्टिविटी अलग हो जाएगी और ये ट्रांस बोल सकते हो आप। देखो ये हो गया तुम्हारा बी ए इधर ऊपर, ये वाला देखो ऐसे पकड़ो तो अच्छा है, ए बी बी ए, समझ गए बात को? कितने बन रहे हैं बेटा, दो ही बनेंगे। तो इस तरीके से आप आइसोमर सोच सकते हो, है ना। चलें आगे, तो ये बेटा कोऑर्डिनेशन नंबर चार की बात हो गई। अब बेटा हम चलेंगे कोऑर्डिनेशन नंबर छह में। अब थोड़ा सा ध्यान देना, ठीक है, इसके क्वेश्चन काफी आते हैं एग्जाम में। देखो जरा, अगर मैं कोऑर्डिनेशन नंबर छह की बात करूं तो ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री बताओ क्या होती है, मेटल छह लिगेंड कोऑर्डिनेट करेंगे, ठीक है, डोनर साइड छह होंगी। देखो अब वो छह सिंगल सिंगल वाले हो सकते हैं या अलग अलग, वो सब हम डिस्कस करेंगे, पहले ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री बता रहा हूं। मान लो मैंने यहां पर सब जगह ए ए लगा दिया, सभी जगह क्या लगा दिया मैंने, ए ए, समझना बात को, है ना।
ये है तुम्हारी ऑक्टाइडल ज्योमेट्री, चार लिगेंड एक प्लेन में और एक अबव द प्लेन, ये वाला अबव द प्लेन, ये बिलो द प्लेन। ठीक, मैं एक बार ज्योमेट्री आपको दिखा देता हूं तो आपको अच्छा लगेगा। चार लिगेंड एक प्लेन में है, एक अबव द प्लेन और एक बिलो द प्लेन। बना के बता रहा हूं मैं, देखो बना के बताऊंगा ना तो आपको भी आनंद आएगा और मुझे भी आनंद आएगा, ठीक है। और उसके बाद तो खाना अपन इतना जोरदार खाएंगे कि क्या बताएं। ठीक, ध्यान से देखना जरा, ऐसा है, समझना बात को, है ना, जाना नहीं कहीं, अभी आए हो तो सीख के जाना, कोई सिखाएगा नहीं आपको, ऐसे ढूंढते रह जाओगे, Isomerism मिलेगा नहीं तुमको ढंग का। लोग तो क्या है बस खत्म करने के हिसाब से पढ़ाते हैं कि भाई खत्म हो हटाओ, अपन क्या समझाने के हिसाब से पढ़ाते हैं, इतना तो समझ ही गए हो कि मेरे चैनल पे आए हो तो। देखना जरा ध्यान से, देखो ये बेटा तुम्हारा एम और लिगेंड लगे हैं आपके छह, ठीक है, एम ए सिक्स बोल दो इसको, दिख रहा है आपको सही से, एकदम परफेक्ट मस्त दिख रहा है, व्हाइट तो एकदम मस्त चमकता है। चार लिगेंड एक प्लेन में, ये वाले, एक अबव द प्लेन एक बिलो द प्लेन, ठीक है। अब मुझे बताओ, मैं कोई सा भी लिगेंड किसी से भी स्विच करूं, नई ज्योमेट्री मिलेगी क्या? नहीं मिलेगी। क्यों? आप इसको उठा के यहां रख दो, इसको उठा के यहां, सेम वहीं पहुंच जाओगे, इसको उठा के यहां, इसको उठा के यहां, सेम वहीं पहुंच जाओगे, कहीं से भी चल लो आपको कोई नई ज्योमेट्री नहीं मिलेगी। मतलब ये वाला ज्योमेट्रिकल Isomerism एग्जिबिट नहीं करेगा। आप ध्यान से देखना, अगर मैं, अगर मैं इस ए को हटा के यहां लगा दूं बी, ठीक है, अब ध्यान से देखना, अब क्या नई ज्योमेट्री बनेगी? देखो जरा, मैं नीचे वाले ए को हटा रहा हूं और नीचे बेटा मैं क्या लगा रहा हूं, ध्यान से देखना, नीचे लगा रहा हूं मैं बी, ये लगा दिया मैंने बी, ठीक है। अब इसके बारे में सोचो, क्या इसकी नई ज्योमेट्री बनेगी? नहीं बनेगी। क्यों? इसको उठा के, इसको हट, चलो तुम ये मान लो, इसको हटा के अगर मैं यहां लगा दूं, ध्यान से देखना, इधर लगा रहा हूं, ठीक है, ध्यान से देखना, इसको हटा के मैं इधर लगा रहा हूं, देखते जाना ऐसा, तो आपको ऐसा दिखेगा। क्या ये नई ज्योमेट्री है? नहीं है ना। क्यों? तुम ऐसे पकड़ लो, वापस वहीं आ गए। तुम इसको उठा के यहां लगा दो, फिर ऐसे पकड़ लो, मतलब आप कुछ भी कर लो नई ज्योमेट्री आपको नहीं मिलेगी, मतलब इसकी नई ज्योमेट्री नहीं मिलने वाली। मतलब M A six, M A six ये तो कर ही नहीं रहा था, ठीक, एम ए फाइव बी ये भी नहीं करेगा, एम ए फाइव बी वाला भी नहीं करेगा। लेकिन जैसे ही मैं यहां पर ए हटा के बी लगाता हूं तो अब बेटा ये कर जाएगा। देखो जैसे ही मैंने ऊपर वाला ए हटा के ऊपर भी बी ले आया, देखो ऐसा, अब देखो जरा, अब ये जीआई एग्जिबिट करेगा कैसे बेटा, इसकी एक नई ज्योमेट्री बनेगी। देखो अभी क्या बोलूँगा मैं इसको, ये दोनों अपोजिट हैं, बॉन्ड एंगल 180 है दोनों के बीच का, मतलब ये ट्रांस है। जैसे ही मैं इसको उठा के देखना, इसको उठा के यहां लगा दूं, ठीक, ध्यान से देखते जाना, यहां लगा दूं ये, तो बेटा ये नई ज्योमेट्री आ गई ना। क्यों? अब इन दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री है, ये सिस हो जाएगा। मतलब इसका एक आइसोमर बेटा क्या बनेगा, एम ऐसा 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 ऐसा, ऊपर तुम बी रहने दो, ऊपर तुम बी रहने दो और इधर भी बी लगा दो, है ना। तो देखो जरा ऐसा दिखेगा आपको, देखते जाओ, ऐसा दिखेगा। और ये सब क्या लगे हैं, ए ए ए, और यहां नीचे भी ए। तो ये क्या बोलूँगा, 90 डिग्री एंगल सिस फॉर्म, और ये क्या बोलूँगा, 180 डिग्री एंगल ट्रांसफॉर्म। तुम बी और बी से बोल दो, ए से तो बोल ही नहीं पाओगे, है ना। तो ये ट्रांसफॉर्म है, ये सिस फॉर्म है। मतलब कहां से जीआई एग्जीबिशन होना चालू होगा कोऑर्डिनेशन नंबर 6 ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री में, M A four B two से। <coughs> बात समझ में आई इससे? ठीक है, क्लियर हो गया होगा आई थिंक। अब अपन, ये तो मैंने समझा दिया, अब अपन इसके केसेस लिख लेते हैं, तो याद कर लेना आप। देखो यहां लिखें, मैंने क्या करा, एक ट्रिक भी बना रखी इसकी, आप आराम से याद कर सकते हो। कैसे, M A four B two, ध्यान से देखना जरा, M A four B two, देखो एम ए सिक्स और ए फाइव बी तो करते नहीं है, यहां लिख दिए वो तो मैंने, ये तो करते नहीं है। कहां से शुरू होता है, M A four B two से। तो M A four B two से करोगे तो इसके दो आइसोमर, एक सिस और एक ट्रांस बनेगा, इस तरीके से, है ना। जहां दो बन रहे हैं तो 100% एक सिस और एक ट्रांस होगा ही होगा। जहां 3 4 5 6 9 15 बन रहे हैं वहां पर number of isomer different vary कर सकते हैं, उसमें आप सिस ट्रांस को डिस्क्राइब नहीं कर पाते हो, है ना, या कुछ उसमें से सिस ट्रांस होंगे बाकी नहीं कर पाओगे। तो ऐसा तो खैर पूछेंगे नहीं, आप नंबर ऑफ जीआई याद कर लो। कैसे, इधर पैटर्न देखो, मैंने पैटर्न बना दिया, कैसा, M A four B two, ठीक है। अब देखो जरा ए फोर फिक्स कर दो, देखो यहां पर ए फोर फिक्स कर दिया, बी टू को स्प्लिट कर दो किसमें, बीसी में। मतलब पहले तुमने ये जो बी टू लगा रखा, देखो ये अभी क्या है, M A four B two है, ध्यान समझना, ये क्या है, M A four B two है। मैं इसको बीसी बना देता हूं, कैसे, एक अलग टाइप का लिगेंड और लगा दो, मोनोडेंटेड ऐसा, देखो ये बन गया M A four B C, ठीक है, क्या बन गया, M A four B C बन गया बेटा, ध्यान से देखना जरा, ठीक है। तो मैंने क्या करा, ए फोर फिक्स रखा, बी टू को बी सी कर दिया। अब देखो जरा यहां ए थ्री कर दो, ठीक, और तीन बी थ्री हो गए, ठीक, तो M A three B three हो गया। कैसा दिखेगा, कैसा दिखेगा, M A four B two A four B C, समझ गए, ए थ्री बी थ्री दिखा रहा हूं मैं, M A three B three आपको ऐसा दिखेगा, ध्यान से देखना जरा, M A three B three आपको ऐसा दिखेगा, ध्यान से समझना जरा, है ना।
M A three B three आपको ऐसा दिखेगा, ये इस तरीके से, देखो देख लो, M A three B three ऐसा दिखेगा, ठीक है। मतलब ये जी आई एग्जिबिट करेगा। कैसे? मैं अगर इसको उठा के यहां लगा दूं, इसको यहां लगा दूं, तो ऐसा दिखने लगेगा ना, नई ज्योमेट्री बन गई। देखो इसको मैं नई ज्योमेट्री बोलूंगा ना, क्यों? इसमें तीनों लिगेंड एक ही प्लेन में आ गए। देखो ये वाले ग्रीन वाले देखना, ये एक ही प्लेन में आ गए, और अगर मैं इसको उठा के ऊपर रखता तो दो लिगेंड एक प्लेन में और एक अलग प्लेन में, नई ज्योमेट्री आ गई यार, सीधी सी बात है, है ना, ये नई ज्योमेट्री आ गई। समझ गए बात? बहुत आसान है, बहुत ही आसान है, ठीक है। ऐसा होता है ये M A three B three, ठीक है। इसका एक आइसोमर और इसको यहां ले आओ तो सेम प्लेन में आ जाएगा। और इसको हमें डिटेल में डिस्कस भी करना, अभी हम करेंगे इसको डिटेल में डिस्कस। अब सुनना जरा, एम ए थ्री में ए थ्री फिक्स रखो, बी थ्री को बेटा स्प्लिट कर दो, किसमें? बी टू सी में। जैसे ये क्या था तुम्हारा, M A three B three था, मैं इसको बी टू सी बना रहा हूं, ध्यान से देखो, मैंने इसको बना दिया बेटा, देखो एम ए थ्री, ये जो व्हाइट वाले हैं, व्हाइट वाले, व्हाइट वाले ए थ्री हो गए और ग्रीन वाले बी टू हो गए और रेड वाला सी हो गया, देख लो जरा, ठीक है। अब तुम इसको उठा के यहां रख दो, बन जाएगा M A three B two C. Red वाले को उठा के यहां रख दो, भाई सीधा सा ना, इसको उठा के यहां रख दो, नया आइसोमर बन रहा है। अब ऐसा कितने आप स्विचिंग कर सकते हो वो आप डायरेक्ट याद रखना। पैटर्न बहुत अच्छा है, ट्रिपल टू, तीन चार पांच छह नौ पंद्रह, ट्रिपल टू, देखो ट्रिपल टू, टू के बाद क्या आता है थ्री, थ्री के बाद फोर, फोर के बाद फाइव, फाइव के बाद सिक्स, ठीक है, सिक्स के बाद क्या आता है नाइन, और नाइन प्लस सिक्स मतलब सिक्स के बाद सेवन आता है, लेकिन हम ऐसे याद रखें सिक्स के बाद नाइन और नाइन प्लस सिक्स, ये दोनों का सम कर दो, कितना आ गया पंद्रह, ठीक है। इस तरीके से पंकज सर स्टाइल में याद किया करो। कहां तक पहुंच गए ये समझ लेते हैं। देखो ए फोर बी टू आ गया, अब बी टू को स्प्लिट करके बी सी लिख दिया, ए थ्री बी थ्री वाले केसेस में आप आगे बढ़ते जाओ, ए थ्री ए थ्री फिक्स था, देखना यहां ये फिक्स था, अभी भी फिक्स है, देखो A three B two C को स्प्लिट कर दिया बी सी डी में, मतलब ए थ्री तो फिक्स रखो और बी टू सी को क्या कर दिया बेटा, बी सी डी कर दिया। देखो क्या कर दिया, बी सी डी कर दिया। देखो ऐसा देखते जाओ बस आप, नई नई ज्योमेट्रीज है ना, 360 डिग्री व्यू भी देखते जाओ साथ में, ऐसा है ये, समझ रहे हो बात को? तो ये बी सी डी हो गया। अब देखना जरा, अब तीन वाले केस हो चुके हैं, ए टू के बाद बी टू और सी टू है ना, ए टू के बाद बी टू सी टू, तो A two B two Bittu A Bittu और सिट्टू, देखना A two B two C two, देखो ऐसा है, देख लो आराम से देख लो। ये जो रेड वाले हैं ये आप कुछ और मान लो, बी मान लो इनको, व्हाइट वाले ए हो गए और ये वाले सी हो गए। देखो 360 डिग्री व्यू देख लो, देख लो आराम से, ऐसा दिखता है ये, दिख रहा है अच्छा, ये M A two B two C two हो गए। बस इनको स्विच करते जाओ, इसको उठा के यहाँ रख दो, इसको उठा के यहाँ, इसको स्विच कर लो, मतलब इस तरीके से बनाओगे तो पाँच बन जाएँगे आपके, है ना। अगला देखो, M A two B two fix रखा, देखो ये दोनों फिक्स रखे और सी डी को मतलब सी टू को सी डी बना दिया, सी टू को स्प्लिट कर दो किसमें, सी डी में, है ना। तो सी टू को स्प्लिट कर दिया किसमें, सी डी में। देखो ये बन गया, देख लो आराम से, देखो A two B two C D, देख लो आराम से, देख लो अलग अलग लग गए, देखो बहुत आराम से देख लो, सामने वाला view, side view, front view, top view, top view तो आपके लिए यही होगा, फ्रंट ही होगा, है ना, ऐसा, ठीक है, दिख गया। चलो भाई अगला देखना जरा। अब क्या किया, ए टू फिक्स किया, बी टू को स्प्लिट किया बी सी में और सी डी को फिर डी लिख दिया, मतलब ए टू रखा अपन ने, ठीक, बी टू को बी सी और सी डी को क्या बना दिया, डी ई। तो ये हो गया, देखो बेटा ऐसा देख लो, सारे अलग कर दिए मैंने ये वाले और बस दो सेम रखे, देख लो जरा एक बार, सारे अलग हैं, दिख रहा है आपको कलर, कलर तो डिफरेंशिएट हो जाता है ना आपसे, ये रेड कलर होता है, ठीक है, ये पर्पल होता है, ये वाइट होता है, क्या बात है सर, आज कलर भी सिखा रहे हो, सही है, देखो है ना। तो इसके आप स्विच करते जाओ, इसको उठा के यहाँ, इसको उठा के यहाँ, इन दोनों को स्विच कर दो, ऐसा कर कर नौ बन जाएँगे। सारे अलग कर दें, सारे, अगर सारे अलग कर दिए जाएँ तो देखो जरा ऐसा दिखेगा, M A B C D E F, सारे अलग कर दो, देखो M A B C D E F, दिख रहा है आपको, सारे अलग कर दिए मैंने, मतलब पंद्रह बनेंगे ये, ठीक है। तो ये मैं अभी पीछे ही चलता हूं, इसको हटा देते हैं, गंदा सा लग रहा है। तो ये पैटर्न समझ गए कैसे याद रखना है आपको। फिर सुन लो, ए फोर बी टू था, बी टू को स्प्लिट किया बेटा बी सी में, फिर ए फोर के बाद ए थ्री पे आ गए, बी थ्री आ गए, बी थ्री को स्प्लिट किया बी टू सी में, फिर बी टू सी को स्प्लिट किया बी टू को, बी सी और सी को बना दिया डी, फिर A two B two C two के केसेस में आ गए, A two B two fix रखो, सी टू को सी डी, अब बी टू को बी सी, सी डी को डी, और ए टू को ए बी, फिर ये स्विच कर दो, ये सी डी और ये ई एफ, ऐसा, ठीक है। तो ये यहाँ के याद हो जाएँगे आपको, triple two three four five six nine nine plus six fifteen. इधर के कैसे आएँगे, दो दो दो, देखो इधर के ध्यान से देखना, इधर के आप ध्यान से देखना कौन सा है, M A A whole twice B two, ठीक, ध्यान से समझना जरा, M A A whole twice, A A whole twice, और क्या लगाया मैंने, बी टू लगाया है ना, ध्यान से देखना भाई, मजा आ जाएगा एकदम, है ना। M A A whole twice कौन सा है, बी टू, तो ये हो गया बेटा ए ए होल ट्वाइस। बना लो, मजा आ जाएगा भाई एकदम मस्त। एक बार देख लेते हो ना ये, बस इतने में ही जीवन सफल हो जाता है आपका, ठीक है। देख भ-, देख भर लो बस कि हाँ ऐसा अच्छा ये होता है Isomerism में, हम तो डरते थे, आज समझ में आ गया हमको, ऐसा आपको फील होगा अभी। ऐसा है देखो, समझ लो जरा बात को, ऐसा है, कितना अच्छा लग रहा है ना, चाहिए तुम लोगों को ले जाना मेरे से। देखो M A A whole twice B two का ये कौन सा फॉर्म बोल सकता हूँ मैं बेटा, ये है ट्रांसफॉर्म। कौन सा ट्रांस, क्यों, ये वाला और ये वाला अपोजिट है, और ये वाला और ये वाला अपोजिट लगा हुआ है, ठीक है, तो ये ट्रांसफॉर्म बोलोगे आप, ठीक है, इसके अपोजिट बोल दो आप ट्रांसफॉर्म। अब ध्यान सुनना, इसका एक सिस फॉर्म भी एग्जिस्ट करेगा, कैसा, इसको यहाँ से हटा के इधर लगा दिया और इसको यहाँ लगा दिया। बात को समझने की कोशिश करिएगा। देखो ये बेटा सिस फॉर्म दिख रहा है आपको अच्छे से, ये सिस फॉर्म है। देखो इन दोनों के बीच का एंगल क्या है, 90, पहले 180 था अब 90 हो गया। देख लो आराम से देख लो, ये सिस फॉर्म है, दिख रहा है, ऐसा है ये सिस फॉर्म। आराम से देख लो तसल्ली से, कोई जल्दीबाजी नहीं, खाना बहुत खाएँगे हम आज, है ना। ऐसा है, दिख रहा है आपको, बिल्कुल सही से देख लो अच्छे से। ये क्या हो गया बेटा, M A whole twice B two. अब देखो ए ए होल ट्वाइस को वैसे ही रखा। अच्छा ए का मतलब क्या है, ए ए का मतलब है सिमेट्रिकल डाइडेंटेट, सिमेट्रिकल डाइडेंटेट क्या, लिगेंड। जैसे ई एन होता है ना आपका इथिलीन डायमीन, ई एन याद करो, इथिलीन डायमीन ई एन कैसे लिखते थे आप, C H two whole twice N H two और N H two, donor side same है देखो। तो ये हो गया आपका क्या, सिमेट्रिकल डाइडेंटेट, ये ई एन बोल दो आप इसको, है ना। अब मैं क्या कर रहा हूँ, बी टू को स्प्लिट कर रहा हूँ बीसी में, मतलब आप क्या करो, एक चेंज कर दो, क्या बी टू को क्या बना दो बेटा, बीसी। देखो ये हो गया, ये हो गया बीसी, खत्म। तो ए ए होल ट्वाइस बीसी, ठीक है, आराम से देख लो, बहुत प्यार से देखो, आराम से तसल्ली से, स्क्रीनशॉट लेके भी देखते रहना, है ना। दिख रहा है, सही है, हम्म, ऐसा है ये। अगला देखना जरा, ए बी होल थ्राइस, कौन सा? ए बी होल थ्राइस, कैसे? तीन लगाना, ध्यान सुनना, तीन लगाना कैसे? अनसिमेट्रिकल डाइडेंटेड लिगेंड जैसे ग्लाइसिनेट जैसे, है ना। तो ध्यान से देखो जरा, मैं तीन लगा रहा हूँ अनसिमेट्रिकल डाइडेंटेड लिगेंड, बहुत ध्यान से देखना, तीन लगाने हैं, अब आएगा मजा, समझ लो जरा, समझ के जाना, बिना समझे ना जाना। देखो अनसिमेट्रिकल क्या लगाना है? ट्राइडेंटेड, अनसिमेट्रिकल ट्राइडेंटेड बन जाएगा क्या? होने तो चाहिए इतनी बॉल्स, चलो देखते हैं बना के, बन तो जाना चाहिए। चलो ऐसा है, हाँ बन जाएगा यार, देखना ध्यान से, है ना। अनसिमेट्रिकल डाइडेंटेड लिगेंड तीन लगे हैं, ऐसा है। देखो, देख लो आराम से, देख लो बहुत आराम से, 360 डिग्री व्यू देखो, देखो ये दोनों डोनर साइड डिफरेंट हैं, ये दोनों डिफरेंट हैं और ये दोनों डिफरेंट हैं, लेकिन ये तीनों ग्रुप सेम है, ए बी होल थ्राइस। देखो A B A B A B ऐसा है, ठीक है। तो ए बी होल थ्राइस के दो आइसोमर होते हैं ऐसा। भाई आपने ए बी यहाँ लगाया, आप इसको बी ए कर दो, इसको पलट दो, कोई भी एक पलट दोगे तो वो सेम हो जाएगा, मतलब इसको पलटो या इसको पलटो या इसको पलटो सेम ही रहेगा, मतलब एक ये रहेगा और एक कोई भी पलट दो, है ना, समझ गए। तो ये है तुम्हारा ए बी होल थ्राइस। कितने होते हैं बेटा? दो आइसोमर, ठीक। तो फाइनल टेबल आपको याद रखनी है, कैसे याद रखनी है बता दिया, इधर सारे मोनोडेंटेड के केस लिख दिए, इधर डाइडेंटेड वाले केस लिख दिए, ठीक। याद रखना बहुत आसान है, ट्रिपल टू, तीन चार पांच छह, छह के बाद नौ, नौ और छह पंद्रह, ट्रिपल टू, खत्म। स्प्लिट कर करके लिख लो। ए देखो ए सिक्स वाला तो करता नहीं है, M A six, A five B वाला भी नहीं करता, कहां से स्टार्ट होगा करना? ए फोर बी टू, फिर ए फोर बी सी, फिर बी थ्री को B C D, sorry B two C, B two C को स्प्लिट करके बी सी डी, फिर A two B two C two, C two को सी डी, बी टू को बी सी, सी डी को डी, ऐसे करते जाओ, है ना। दो चार बार लिखोगे ना, मतलब आप एक पेज पे लिख के जहां स्टडी रूम है वहां चिपका लेना और देखते रहना, याद हो जाएगा, ठीक है। बाकी मैंने आपको समझा दिया ही है, आगे बढ़ रहा हूं अब। अब एक डिस्कस करना था हमें, कौन सा? M A three B three. ध्यान से देखना जरा, M A three B three में क्या होता है, पहले मैं बना दूं कि दिखा दूं? चलो बना देते हैं पहले। M A three B three ऐसा होता है, एम ए ए ए, बी बी और यहाँ बी, ठीक है। अब ध्यान से देखना जरा, ये वाला और ये वाला, देखो ये दो बॉन्ड बनाए और एक ऐसा बना दिया, मतलब बॉन्ड नहीं, इस तरीके से डैश डैश करके दिखा दिया, बॉन्ड नहीं एक्चुअल में। कैसे? दो लिगेंड, ये दोनों किसके हैं? ये दोनों लिगेंड सेम प्लेन में हैं, किसमें हैं? सेम प्लेन, और ये परपेंडिकुलर है मतलब अपोजिट प्लेन, ये वाला, ठीक है। इसको अलग कलर से दिखा देते हैं। ये वाला क्या है? ऑपोजिट प्लेन में है। तो बेटा इस टाइप के आइसोमर का नाम होता है फेसियल। क्या नाम होता है? फेसियल। दिखा दूँ मैं आपको कैसा दिखेगा। दो लिगेंड एक प्लेन में और एक अलग प्लेन में, फेसियल होता है। ध्यान से देखना, दो लिगेंड एक प्लेन में और एक अलग प्लेन में, ठीक है। तो पहली बात तो ए थ्री बी थ्री है ना, तो तीन सेम तीन अलग लगाऊँगा, है ना, तो तीन सेम लगेंगे तीन अलग लगेंगे। देख लो एक बार, देख के जाओ अच्छा लगेगा। तीन लगा दूँ मैं सेम और तीन लगा दूँ डिफरेंट, तो आपको भी अच्छा लगे। ऐसा देखते जाना ध्यान से, है ना, जाना नहीं कहीं। ऐसा और ऐसा, देखो मैंने बना दिया है। ये बेटा M A three B three का फेसियल, कैसे? ध्यान से देखना जरा, ये एक्चुअल में ऐसा वाला है जो मैंने बनाया ना। दो लीगेंड एक प्लेन में, देखो दो लीगेंड ये वाले एक प्लेन में है और ये परपेंडिकुलर ऊपर है। देखो ये वाला ए दिख रहा है, ये वाला सामने से, ये वाला ए है तुम्हारा, ये वाला, और ये दोनों ए हैं ये वाले, देख लो दो लीगेंड एक प्लेन में और एक परपेंडिकुलर ऊपर है। देखो आप जरा सामने से देख लो, दो लिगेंड सेम प्लेन में है और एक परपेंडिकुलर है, तो ये फेसियल होता है तुम्हारा, ठीक है। देख लो जरा आराम से, ये कौन सा है? फेसियल है। दो लिगेंड एक प्लेन में है और एक परपेंडिकुलर है, ठीक है, फेसियल वाला है। 360 डिग्री व्यू देख लो, ठीक है, ऐसा है, ये फेसियल हो गया। अब इसका एक और भाई होता है क्या, ध्यान से देखना, एम ऐसा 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 ऐसा, तीनों लिगेंड एक ही प्लेन के हों तो क्या बोलोगे आप इसको? मेरीडोनल, ठीक है। तीनों लिगेंड एक ही प्लेन में हो तो ये क्या हो जाएगा? मेरीडोनल, ठीक है। तो ये फेसियल, ये मेरीडोनल। तो ये ध्यान रखना, इसको शॉर्ट फॉर्म में एफएसी बोलते हैं और इसको शॉर्ट फॉर्म में एमईआर बोलते हैं। एफएसी हम देख चुके हैं, एमईआर दिखा देता हूँ। तीनों ए सेम प्लेन में देखना जरा, तीनों ए सेम प्लेन में लगा दूँ तो ये मेरीडोनल हो जाएगा, ठीक है, ऐसा देखो ये ऐसा है, देखो ये दो और ये तीसरा भी सेम प्लेन में आ गया, मतलब ये तीनों बेटा सेम प्लेन में आ गए। देख लो सामने से, तीनों तुम्हारे सेम प्लेन में है। देखो इस प्लेन में ये तीनों, यहां से दिखाता हूं, ये तीनों तुम्हारे सेम प्लेन में है, ठीक है। तो ये मेरिडोनल होता है। तो समझ गए, फेशियल और मेरिडोनल कहां होते हैं, M A three B three, और आपस में दोनों जी आई होते हैं, ज्योमेट्रिकल आइसोमर। ये वाला बेटा एग्जिस्ट नहीं करता, मतलब सिमेट्रिकल डाइडेंटेड तीन लगा दूं तो ये बेटा तुम ऐसा ही मान लो इसको, कैसा, सिमेट्रिकल डाइडेंटेड अगर मैं तीन लगा दूं ऐसे, इस तरीके से जुड़े होंगे ये, तो ये पता कैसा एम ए सिक्स जैसा हो गया ना, सिमेट्रिकल है ए सिक्स जैसा, मतलब आप कोई भी स्विच कर लो कोई फर्क ही नहीं पड़ने वाला। दिखा देता हूं ये वाला भी, जब देख रहे हो तो सारे ही देख लो, है ना। सिमेट्रिकल क्या है, डाइडेंटेड है, ठीक है। अब जब आए ही हो, हम तक पहुंचे हो, तो पंकज सर तो बताएंगे ना। ध्यान से देखना, बहुत ध्यान से। ये लग गया बेटा एक, ये लग गया बेटा दूसरा, ऐसा कैसा ऐसा, और ये लग गया बेटा तुम्हारा तीसरा। ऐसा हो गया ये। ये यहां क्यों लगा दिया, इसको लगाओ इधर, ये हो गया ऐसा, ये हो गया यहां से। समझना बात को, ये है बेटा देखो बीच वाला हो गया तुम्हारा M A A A A A A. अब किसी को भी स्विच कर लो, कहीं भी लगा दो, सेम ही बन जाएगी ज्योमेट्री, मतलब ये ज्योमेट्रिकल Isomerism एग्जिबिट नहीं करेगा, है ना। समझ गए कहानी पूरी? चलो भाई आगे बढ़े। तो कौन कौन से जीआई एग्जिबिट करते हैं, कौन कौन से नहीं करते हैं, आपको पता होना चाहिए। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। ऑप्टिकल, ऑप्टिकल में ज्यादा कुछ खास बात है ही नहीं, है ना। ध्यान से देखना जरा। कोऑर्डिनेशन नंबर अगर चार की बात करूं तो मेटल एम है, और अगर मैं यहां पर चारों लिगेंड डिफरेंट भी लगा दूं, ध्यान से देखना ऐसा, ए बी, यहां लगा रहा हूं मैं सी और यहां डी, तो यहां पर तुम्हें वैसे नहीं देखना जैसे तुम कायरल कार्बन में देखा करते थे, वैसे नहीं चेक करना। तुम्हें यह देखना है कि यहां पर रिलेटिव एंगल 109.5 डिग्री है, मतलब जो पोजीशन है लिगेंड की वो क्या है, सेम पोजीशन है। सेम पोजीशन है तो ऑप्टिकल Isomerism एग्जिबिट नहीं करेगा, ध्यान रखना। टेट्राहेड्रल में ऑप्टिकल Isomerism एग्जिबिट नहीं करता, स्क्वायर प्लेनर में भी नहीं करेगा। टेट्राहेड्रल में लिखूंगा क्या, does not exhibit OI, does not exhibit OI, ठीक है। स्क्वायर प्लेनर के नाम में ही प्लेनर है तो प्लेन ऑफ सिमेट्री है। यहां क्या होता है, रिलेटिव एंगल सेम होने की वजह से हम बोलते हैं यहां ज्योमेट्री में प्लेन है, मतलब प्लेनर है। जैसे एम लगा दूं मैं और यहां पर अगर मैं सारे लिगेंड डिफरेंट भी लगा दूं ए बी सी डी, तो आप देखो जरा, मैं इसको प्लेन बोलूंगा ना, ये स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री का मतलब ये प्लेन, ऐसा स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री का मतलब ही है ना प्लेन। अरे बेटा कैसी बातें कर रहे हो, देखो स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री का मतलब नहीं पता तुम लोगों को, क्या बात कर रहे हो यार, पंकज सर के बच्चे ऐसी हरकतें करेंगे। देखो ऐसा है ये, दिखा देता हूं मैं आपको एक बार, समझ में आ जाएगी आपको बात। अगर मैं ऐसा बोलता हूं कि चारों लिगेंड मैंने डिफरेंट भी लगा दिए ना, देखो ऐसा है, ये स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री है ना, देखो ये स्क्वायर प्लेनर ही तो है, तो तुम यही प्लेन ले लो ना। तो जब तुमने यही प्लेन मान लिया तो ये छप गया ना, देखो ये प्लेन हो गया आपका, हो गया ना ये प्लेन, देखो ऐसा प्लेन है, ये प्लेनर है ना, बस ये क्या हो गया सब, ठीक है। तो ये आपका क्या है, प्लेनर है, तो मैं लिखूंगा does not exhibit OI, does not exhibits क्या बेटा, ओआई, क्यों, plane of symmetry due to POS, due to POS. वहां तो रिलेटिव एंगल सेम थे, यहां प्लेन ऑफ सिमेट्री की वजह से ऐसा हो रहा है, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़े, कोऑर्डिनेशन नंबर 6 में चलेंगे, ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री। ध्यान से देखना, ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री आपको पता है इस तरीके से होती है, यहां कुछ आप लिगेंड लगाओगे, क्लियर, इतना तो कंफर्म है ना। ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री ऐसी होती है, अभी कितनी बार हमने दिखाई है, और यहां कुछ लिगेंड लगाओगे तो अभी हम अगले पेज में लगाएंगे, ठीक है। चेक क्या करोगे आप, ये चार लिगेंड एक प्लेन में, एक ऊपर एक नीचे, चेक क्या करोगे, एनएंशियोमर्स चेक करते हैं। कैसे, आ, हम क्या बोलते हैं एनएंशियोमर्स को, क्या वही ऑर्गेनिक वाले ही एनएंशियोमर, क्या नॉन सुपर इंपोजिबल, क्या non super imposable, non super imposable क्या, mirror images, non super imposable mirror images क्या होती हैं, एनएंशियोमर होती हैं। क्या एनएंशियोमर होती हैं। जैसे मेरे पास एक अल्फाबेट है सपोज पी, और इसको अगर मैं मिरर में देखूंगा तो कैसा दिखेगा बेटा, क्यू, और पी को उठा के क्यू पर रखोगे तो ऐसा दिखेगा, कैसा, लॉलीपॉप जैसा, कैसा, लॉलीपॉप। मतलब क्या बोलूंगा मैं, नॉन सुपर इंपोजिबल है ये, क्या है, नॉन सुपर इंपोजिबल है। मतलब मैं क्या लिखूंगा, पी एंड क्यू आर क्या, एनएंशियोमर्स। क्लियर है ये बात, ठीक है। अब अगर मान लो मैंने ऐसा लिया, एक अल्फाबेट ए ले लिया और इसको मिरर में देखा तो ए दिखेगा, इसको इसके ऊपर रखोगे तो ये ऐसा दिखेगा, मतलब सुपर इंपोज हो गया। तो मैं बेटा क्या बोलूंगा, सुपर इम्पोजिबल। क्या? सुपर इम्पोजिबल मींस मैं बोलूँगा A and A are not enantiomer, ठीक है, नॉट एनेंशियोमर। इवन मैं ये बोलूँगा कि ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है। कैसे? यहाँ प्लेन ऑफ सिमेट्री दिख रही है क्या आपको? देखो, ठीक है, मतलब ए क्या है? A is optically inactive compound, ऐसा होता है। ए क्या है? ऑप्टिकली इनएक्टिव कंपाउंड है। प्लेन ऑफ सिमेट्री आ रही थी। पी और क्यू क्या है? ऑप्टिकली एक्टिव, और इनको क्या बोलते हो? एनेंशियोमर। पूरा ऑर्गेनिक जैसे ही है ये एनेंशियोमर वाला टॉपिक। अब ध्यान से देखना जरा आप। अब मैंने कॉम्प्लेक्स वही वाले उठाए, कौन से? जो मैंने जीआई में याद कराए थे। क्यों? आप बेटा एक ही टेबल जो मैंने अभी बोला था ना, जीआई वाली टेबल चिपकाना, उसी के साथ में आप एनेंशियोमर वाली भी चिपका लेना, ठीक है, तो साथ साथ याद हो जाएँगे। या एक ही टेबल में एनेंशियोमर फिर कॉलम लगा के जीआई, या एक काम करता हूं लास्ट में एक टेबल मैंने बना रखी है, बस वही बना लेना, उसमें दोनों चीजें कवर हो जाएँगी, है ना, दोनों क्या तीन चीजें कवर हो जाएँगी। चलो आते हैं, पहले अपन ये समझ लें। कॉम्प्लेक्स मैंने वही लिखे, देखो दिख रहे हैं आपको ध्यान से, ठीक। अब एनेंशियोमर पेयर की बात करेंगे, एनेंशियोमर पेयर बनेगा कि नहीं बनेगा, मतलब जहाँ मैंने जीरो लिखा है ये सारे के सारे ऑप्टिकली इनएक्टिव हैं। जहाँ मैंने जीरो लिखा है ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है। कैसे इनएक्टिव है? इन सभी में प्लेन ऑफ सिमेट्री है। कैसे है एक बार मैं एक का बता देता हूं, बाकी वैसे ही होगा सभी में। M A four B two देखना जरा, M A four B two एक बार देख लो, एक समझ लोगे बाकी समझ में आ जाएगा। M A four B two का मैं प्लेन ऑफ सिमेट्री आपको बताता हूं कैसा दिखेगा। किसका बोला मैंने? M A four B two का बोला है ना। देखो जरा ये क्या है बेटा, M A four B two. इसका मैंने एनेंशियोमर पेयर जीरो लिखे, मतलब ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म एग्जिबिट नहीं कर रहा होगा। क्यों नहीं कर रहा? देखो अगर मैं ये प्लेन ले लूँ, ध्यान से देखना, ये वाला प्लेन, तो ये रेड वाला और ये रेड वाला कट गया ना, क्यों? प्लेन ऑफ सिमेट्री आएगी, ऊपर रेड और नीचे रेड लगा है। अच्छा मुझे एक बात बताओ, M A four B two का इस फॉर्म को जो मैंने पकड़ रखा है इसको ट्रांस बोल सकता हूं? Trans M A four B two है, बिल्कुल सही है, ये प्लेन ऑफ सिमेट्री आ गई। अब देखना जरा, अगर मैं सिस ले लेता, ध्यान से देखो, मैं अगर सिस ले लेता, क्योंकि इसके जीआई तो दो होते हैं ना M A four B two के, अगर बेटा मैं सिस ले लेता ऐसा, ठीक, तो तुम्हारी प्लेन ऑफ सिमेट्री कैसी होती बेटा? ये प्लेन ले लो, ध्यान से देखना, ये प्लेन लोगे, पूरा ये प्लेन लोगे तो ये और ये आइडेंटिकल लगे। अगर तुम ये प्लेन लेते हो ऐसा, ऊपर से काट दो पूरा, ठीक है, ये वाला प्लेन ऊपर से नीचे तक, ये, तो ये और ये क्या आ गए, सेम आ गए। देखो अच्छा ये, ये अच्छा दिखेगा सामने से, देखो बिल्कुल अपनी नाक की सीध में काट दो ऐसा, ये प्लेन जो दिख रहा है नाक की सीध में, ये तो ये काटोगे तो ये दोनों क्या हैं, सेम लगे जो मैंने पकड़े हैं, ठीक। तो सिस हो चाहे ट्रांस हो, आपको सिमेट्री मिलेगी ही मिलेगी। कहां कहां, इधर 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 और इधर, ठीक, बना के देख सकते हो। इधर से सिमेट्री फिर नहीं मिलेगी, मतलब जैसे एनेंशियोमर पेयर अगर मिल रहा है तो मैं ऑप्टिकली एक्टिव लिखूंगा। देखो मैं इनको क्या लिख सकता हूं, देखो ऑप्टिकली इनएक्टिव, ये क्या है ऑप्टिकली इनएक्टिव, ये क्या है ऑप्टिकली इनएक्टिव, ये क्या है ऑप्टिकली इनएक्टिव, ओ आई ए मतलब ऑप्टिकली इनएक्टिव, ये क्या है ऑप्टिकली एक्टिव, मतलब जहां जहां एनेंशियोमर आ रहे हैं वो बोलूंगा मैं ऑप्टिकली एक्टिव होगा। क्या, जहां जहां एनेंशियोमर आ रहे हैं तो ऑप्टिकली एक्टिव होगा, कोई ना कोई उसका आइसोमर ऑप्टिकली एक्टिव होगा, ठीक है। ध्यान से सुनना, कोई ना कोई आइसोमर ऑप्टिकली एक्टिव होगा। अब याद करना कितना आसान है, देखो चार बार जीरो लिखो, जीरो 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 जीरो, ठीक है। कहां से शुरू करो, यहां से, one one two six fifteen one one two, देखो वन वन टू छह पंद्रह वन वन टू, दो तीन बार मेरे साथ बोल लो, one one two six fifteen one one two, one one two छह पंद्रह वन वन टू, बस खत्म, ये हो गया काम आपका, ठीक है। तो ये आपके एनेंशियोमर पेयर हो गए। टेबल वही है जो जीआई में याद करी थी, तो आपको अलग से ओआई की टेबल नहीं बनानी, समझ रहे हो बात को। हाँ, अब इसमें से जो हमें डिस्कस करना है वो ये वाला है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आया ये वाला M A whole twice B two, इसको डिस्कस कर लेते हैं। देखना इसके बेटा दो आइसोमर होते हैं, एक सिस और एक ट्रांस, ध्यान से देखना। इसके बेटा दो आइसोमर होते हैं, कौन कौन से, एक होता है सिस और एक होता है ट्रांस, ठीक है। ये सिस फॉर्म बना दिया और इसका एक ट्रांस फॉर्म भी बना देता हूं, ध्यान से समझना जरा बात को। ये मैंने सिस फॉर्म बना दिया और इसका ट्रांसफॉर्म क्या, एम ऐसा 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 ऐसा, ए ए ए ए, यहां क्या लगाया बी, यहां क्या लगाया बी, ठीक है, ऐसा। ये कौन सा फॉर्म है, सिस, और ये कौन सा फॉर्म है, ट्रांस। तो ऐसा बोलते हैं, पहले मैं लिख देता हूं फिर मैं समझा दूंगा। ये क्या है, ऑप्टिकली इनएक्टिव। क्या है, ऑप्टिकली इनएक्टिव। किस वजह से है ऑप्टिकली इनएक्टिव? ड्यू टू क्या, due to plane of symmetry, ठीक है, साफ साफ दिख रही है, ये प्लेन ऑफ सिमेट्री आप ले सकते हो, तो ऊपर भी नीचे भी, है ना। अभी मैं दिखाता हूं आपको, देखो कुछ ऐसा दिखेगा। कौन सा है, M A A whole twice B two है ना, बना के दिखाऊंगा तो अच्छा लगेगा। बात को समझना जरा है ना, जो मैं समझाना चाह रहा हूं आपको। देखो क्या है मेरे पास, M A A whole twice B two, ठीक है।
कैसा दिखेगा? ऐसा दिखेगा। कैसा दिखेगा पंकज सर? ऐसा दिखेगा पंकज सर। देखो ध्यान से देखना जरा, ये है ऐसा, देखो देखना जरा, ये ये जो ट्रांसफॉर्म बनाया ना मैंने, ये बी और ये बी, ऊपर नीचे मेरे पास बी बी लगे हैं और ये ए लगे हैं। अगर मैं ये वाला प्लेन ले लेता हूं, कौन सा वाला बेटा, ये वाला प्लेन ले लूंगा, तो इस प्लेन के अलोंग काटूंगा तो ऊपर वाला और नीचे वाला सेम सेम लगे, मतलब मैं इसको पीओएस बोल दूंगा, प्लेन ऑफ सिमेट्री इस वाले को। मतलब ये कौन सा फॉर्म है, ट्रांसफॉर्म ऑप्टिकली इनएक्टिव है। लेकिन अगर मैं सिस लेता हूं तो सिस में बेटा क्या आ जाएगी, नॉन सुपर इंपोजिबल मिरर इमेज बनेगी आपकी। देखना क्या बनेगी, नॉन सुपर इंपोजिबल मिरर इमेज। देखना जरा, मैं बना के बता रहा हूं तो समझ जाओगे। एम ऐसा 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 ऐसा, ए ए ऐसा, बी बी, ठीक है, ए ए ऐसा। देखो अगर मैं इसको उठाकर इस पर रखूं तो सुपर इंपोज नहीं होगा। मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूं तो आपको इतना अच्छा लगेगा, क्या बताऊं कितना अच्छा लगेगा। देखना ध्यान से, ये हो गया ए ए होल ट्वाइस और ये हो गया तुम्हारा बी टू। ध्यान से देखना, ये हो गया तुम्हारा बी टू, ठीक है, A whole twice B two. और एक काम करता हूं, एक और बना लेता हूं तो दोनों का नॉन सुपर इम्पोजिबल दिखा दूंगा ना आपको, तो एकदम चमक जाएगा कि हाँ यार एकदम सही है, नॉन सुपर इम्पोजिबल क्यों है ये, है ना, सही है कि नहीं? देख लो, अब एक बार पढ़ ही रहे हो तो अच्छे से ही पढ़ लो, है ना। बाकी पार्टी वार्टी में तो हम चले जाएंगे आराम से, पहले समझा दें तुम लोगों को। ऐसा है, ठीक है, और ये है ऐसा, ठीक, और ये है तुम्हारा ऐसा ऐसा, और ये वाला है बेटा ऐसा और ऐसा। अब आया ना सही। देखो मैंने दो बना दिए ताकि आपको नॉन सुपर इम्पोजिबल समझ में आ जाए। देखो ये वाला जो डायग्राम है, कौन सा वाला, <laughs> ध्यान से देखना, ये वाला कैसा दिख रहा है, कैसा दिख रहा है ये, बी और बी ऐसे हैं ये, देखो ध्यान से देखना आप, देखो ये वाला बी ये हो गया, ये वाला बी ये हो गया, ये बी बी हो गए, ये ए लगे हैं वो यहां से लगा है ए, ठीक है, और ये जो पीछे वाले ए हैं वो ये हो गया। एक बार मैं आपको पास से दिखा देता हूं तो आपको समझ में आ जाएगा। ये है M A whole twice B two, ऐसा लगा है ये, ठीक है, ये वाला ऐसा रखा है। अब इसको मिरर में देखोगे तो तुम्हें ऐसा दिखेगा, देखो अब तुम इसको मिरर में देखोगे तो ऐसा दिखेगा ये, दिख रहा है सामने से? ये क्या है बेटा? मिरर इमेजेस हैं, देख लो आप, थोड़ा और पास आऊं, ऐसा है, ये दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज है, ये दोनों, ठीक है। अब मैं ध्यान से देखना, अब मैं इसको उठा के इस पे रखूंगा तो क्या सुपर इंपोज होंगे? नहीं होंगे ना। देखो इसको उठा के इस पे रखोगे सुपर इंपोज थोड़ी होंगे। ग्रीन वाला उधर भग रहा है, इसमें ग्रीन वाला इधर भग रहा है, है ना, ऐसा भग रहा है, क्या रहा, भग रहा है, देखना ऐसा, ठीक है। तो ये दोनों आपस में एक दूसरे की नॉन सुपर इंपोजिबल मिरर इमेजेस हैं। मतलब इसका सिस फॉर्म कौन सा बेटा, इसका कौन सा सिस फॉर्म क्या है? ऑप्टिकली एक्टिव। तो मैं क्या लिखूंगा? ऑप्टिकली एक्टिव, ऑप्टिकली एक्टिव। और ऑप्टिकली एक्टिव है ये कौन सा सिस फॉर्म, किसका? M A whole twice B two का। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं एक लिख सकता हूं, कैसे, मान लो ऐसा लिखा है C O E N whole twice M A whole twice, और यहां लगा दिया मैंने बी आर टू, ठीक है, और यहां लगा दिया प्लस। तो इसका जो सिस फॉर्म होगा वो होगा ऑप्टिकली एक्टिव, और इसका ट्रांसफॉर्म होगा वो होगा ऑप्टिकली इनएक्टिव। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, समझ गए होगे पूरी कहानी इसकी, है ना, तो ध्यान रखना ये चीज। एक अगला वाला और देख लो क्या, M A B whole twice C two और एम ए होल थ्राइस, ये भी ऑप्टिकल Isomerism एग्जिबिट करेंगे। कैसे करेंगे ध्यान से देखना जरा, पहले मैं इसके बना के बता रहा हूं, ठीक है। ये ऑप्टिकल Isomerism एग्जिबिट करेगा कैसे, आप देखो प्लेन ऑफ सिमेट्री आएगी। अगर इसके नंबर पूछ लें आपसे ओ आई में, क्योंकि एक बार एग्जाम में पूछा था तो मैं बता देता हूं। मैं सी और सी यहां लगा रहा हूं, ए बी ए बी, देखो ए बी ए बी ऐसा लगा दिया मैंने, सी और सी यहां लगा दिया। और सुनो, एम सी और सी यहां लगा रहा हूं, ए बी बी ए, मैंने इसको पलट दिया, ठीक, ऐसा दिखेगा। एक और देखो, एम सी और सी यहां लगा रहा हूं, बी ए बी ए, ठीक है, A B A B, A B B A, B A B A, ऐसा हो जाए। ये तीन हो गए। और सुनो, एम सी और सी अपोजिट लगा रहा हूं, ए बी ए बी, ऐसा कर दिया मैंने। और पांच, एक और लास्ट बनेगा, पांच बनते हैं। कैसे, ए बी इसको पलट दो, बी ए कर दो, और ये क्या आ गया, सी और सी, ठीक है। ये जेई एडवांस का क्वेश्चन उसमें आया था। तो M A B whole twice मतलब ग्लाइसिनेट ले लो और यहां कुछ ब्रोमीन क्लोरीन कुछ भी मोनोडेंटेट ले लो, है ना। तो ये है आपका ऐसा, ठीक है। तो ये बनेंगे, एक ये बनेगा आपका, एक ये बनेगा, ठीक, और एक ये बनेगा, ये तीन हो गए, ये चौथा हो गया और ये पांचवा हो गया, पांच बनेंगे इसके, ठीक। अब ये वाला जीआई एग्जिबिट करता है, सॉरी जीआई क्यों बोल रहा हूं, ओआई एग्जिबिट करता है। कैसे, एम ध्यान से देखना, ऐसा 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 ऐसा, ए ए ए ए ए ए, ठीक है।
इस तरीके से। इसका non super imposable mirror image बना दोगे आप, कैसा? ध्यान से देखना, M non super imposable mirror image कैसे? ए ए ए ए और ए ए, ऐसा होता है। देखो इसको उठा के इस पे रखोगे सुपर इंपोज नहीं होगा, तो ध्यान रखना ये भी करेगा। जैसे C R E N whole thrice, क्या लिखूँगा? थ्री पॉजिटिव, ऐसा। समझ रहे हो बात को? क्लियर? क्लियर समझ गए सारी चीजें? बहुत इंपॉर्टेंट चीज है भाई जी आई और वाई, इसलिए मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर रहा हूं आपको, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब ये जो टेबल है ना, ये फाइनल टेबल है आपकी, ठीक है। इसके बाद तो मैं आपको क्वेश्चन करवा दूँगा, फटाफट से काम हो जाएगा। अभी तक जो हमने पढ़ा स्टीरियो Isomerism में, उससे रिलेटेड बस ये टेबल आप बना लेना, अपना चिपका लेना, सारे कवर हो जाएँगे। देखो जीआई भी है, एनेंशियोमर भी है और स्टीरियो भी है, ठीक है। अब मुझे बताओ जरा, M A four B two से शुरू किया था आपने और यहां तक लिखा था, ठीक है। जीआई क्या लिखे थे? जीआई क्या लिखे थे बताओ जरा। वन वन टू वाला, वन वन टू तीन चार, देखो सॉरी वन वन टू वाला तो वाई में था, जीआई में ट्रिपल टू तीन चार पांच छह नौ पंद्रह ट्रिपल टू, ठीक है। यही हम यहां पर लिख लेते हैं, क्या? Triple two triple two two two, इसका टू, ट्रिपल टू, इसका क्या आएगा तीन, फिर चार, फिर पांच, पांच के बाद छह, छह के बाद नौ, नौ और छह पंद्रह, और यहां क्या लिखूँगा जीआई में ट्रिपल टू। ये हो गया बेटा जीआई, ठीक, ये हो गया जीआई। एनेंशियोमर पेयर कैसे लिखे थे देखो जरा याद दिलाता हूं आपको। एनेंशियोमर पेयर क्या लिखे थे? जीरो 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 चार बार, वन वन टू छह पंद्रह वन वन टू, ठीक है। ये आपको आराम से याद भी हो जाएगा। क्या? जीरो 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 कितनी बार? चार बार। देखो जीरो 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 चार बार, फिर वन वन टू छह पंद्रह सिक्स फिफ्टीन, और क्या लिखा था वन वन टू, इस तरीके से, ठीक। अब क्या करो, जीआई में एनेंशियोमर पेयर ऐड कर दो, स्टीरियो आ जाते हैं, ठीक है। जीआई में एनेंशियोमर पेयर ऐड कर दो, स्टीरियो आ जाएँगे। कितने? दो, इसके दो, इसके दो, तीन प्लस जीरो तीन, चार प्लस एक पांच, क्या बात है, पांच एक छह, छह दो आठ, नौ छह पंद्रह, पंद्रह पंद्रह तीस, क्या बात है पंकज सर, दो और एक तीन, दो और एक तीन, दो और दो चार, खत्म। समझ गए कहानी? ये पैटर्न लिखना मैंने बता दिया था, एनेंशियोमर पेयर अलग से पढ़ लिए थे, जीआई अलग से पढ़ लिए थे, दोनों को ऐड कर दो स्टीरियो आ जाएगा, ठीक है। तो ये टेबल आपको चिपकानी है, मैं फिर से बोल रहा हूं, एक पेज में बेटा लिख लेना और चिपका लेना, देखते रहना, दो तीन दिन बाद कृपा अपने आप हो जाएगी ऊपर से, है ना, ठीक है। समझ गया कहानी? तो ये है पूरा matter, GI plus enantiomer pair is equal to stereo. अब कौन सा जीआई एग्जिबिट करता है, कौन सा ओआई एग्जिबिट करता है, वो आपके सामने लिखा है, ठीक है। जहाँ पर जीरो जीरो लिखे ना एनेंशियोमर पेयर, मतलब ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है, यहाँ से सारे ऑप्टिकली एक्टिव हैं ये, ठीक है, कोई ना कोई फॉर्म इसका ऑप्टिकली एक्टिव है। चलें आगे, अब बेटा इसके सवाल कर लेते हैं, कहानी खत्म हो जाएगी, ठीक है। एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने उठा रखे हैं यहां पर, ध्यान से देखना जरा। Identify which complex exhibit GI और ओआई और बोथ, ठीक है, दोनों में से या तो दोनों करें या कोई एक करे या दोनों करें, ठीक है, दोनों ही कर सकते हैं, इंडिविजुअल भी कर सकता है। देखो ये बेटा एम, ध्यान से देखना, एम इसको बोल रहा हूं मैं ए टू, देखो अमोनिया को मैंने ए मान लिया, मेटल को, सेंट्रल मेटल को एम मान लिया, ये क्या है बी और ये क्या है C, M A two B C. और ध्यान से सुनना, platinum form always square planar complex, मतलब कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है, चार है स्क्वायर प्लेनर में, तो ओआई एग्जिबिट नहीं करता। ध्यान से सुनते जाना, ओआई नहीं करता, कोऑर्डिनेशन नंबर चार में ओआई नहीं करता, लेकिन ये जीआई एग्जिबिट करता, M A two B C वाला केस है, तो जीआई करेगा, ओआई नहीं करेगा। इस तरीके से चलना है, बहुत आसान। अगला देखो, प्लेटिनम को लिख रहा हूं एम, और ये क्या है ग्लाइसिनेट तुम्हारा डाइडेंटेड अनसिमेट्रिकल, तो M A B whole twice, और platinum always form square planar, तो ओआई नहीं करेगा। कोऑर्डिनेशन नंबर चार में ओआई नहीं करता, इसकी कोऑर्डिनेशन नंबर चार है ना, क्योंकि डाइडेंटेड है, है ना, दो लगे हैं। जीआई करेगा, यस करता है, किसमें, M A B whole twice में, ठीक है, जीआई करता है किसमें, M A B whole twice में, जीआई। ध्यान से देखना जरा, कहां गया जीआई, देखो M A B whole twice में जीआई करता है, दो होते हैं, ठीक। तो इस तरीके से आप कर लोगे तो काम हो जाएगा। चलो भाई अगला देखना, C U E N whole twice, ध्यान से देखना जरा, ये क्या है, M A A whole twice, ठीक है, ए ए होल ट्वाइस, ऐसा कॉम्प्लेक्स है ये। ये क्या जी आई वाई करता है क्या, नहीं, कोऑर्डिनेशन नंबर चार वाला तो भाई ओ आई करता ही नहीं है, और M A A whole twice G I भी नहीं करता, A B whole twice G I करता, ए नहीं करता, है ना, मतलब ये एक तरीके से एम ए फोर जैसा केस हो गया ना। अगला देखो, प्लेटिनम क्या है, M A B C D, अलग अलग है, मोनोडेंटेड है, तो ये प्लेटिनम क्या होता है, स्क्वायर प्लेनर होता है, तो स्क्वायर प्लेनर ओ आई नहीं करता और जी आई करता है, और अगर आपसे नंबर भी पूछ ले तो तीन होते हैं इसके जी आई, ठीक है, तीन होते हैं इसके नंबर ऑफ जी आई। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। कितने आसान हो गए क्वेश्चन, देखो दो मिनट भी नहीं लगे, चारों क्वेश्चन हो गए, इतनी तेज आप भी कर सकते हो, है ना। अगला देखो, यहां क्या है बेटा, सेंट्रल मेटल एटम, एम लिख दूं, देखो ऑक्स क्या है, didentate symmetrical, oxalate symmetrical didentate, तो ए ए होल ट्वाइस, और क्या लिखोगे, बी टू लिखोगे, ऐसा ये कॉम्प्लेक्स बना। अब ध्यान से सुनना, M A whole twice G I करता है, और इसका जो सिस फॉर्म है, कौन सा वाला, cis form optical isomerism exhibit करेगा, ट्रांस फॉर्म इसका ऑप्टिकल Isomerism एग्जिबिट नहीं करता है। याद करो अभी मैंने सिस ट्रांस वाला बताया था, कौन सा, M A A whole twice B two discuss किया था ना अलग से, कहां गया, ये वाला M A whole twice B two, ये डिस्कस किया था मैंने, कौन सा फॉर्म एग्जिबिट करता है कौन सा नहीं, ठीक है। अगला देखो ये वाला, बहुत अच्छे से करना, अच्छा सवाल है। क्या ये है तुम्हारा, देखो जरा एम, ध्यान से देखना, एम ये ऑक्सिलेट डाइडेंटेड है तो मैं इसको ए लिख रहा हूं, ठीक है, ऑक्सिलेट डाइडेंटेड ए, ये क्या है बेटा बी टू, और ये क्या है तुम्हारा सी टू, ठीक है। ध्यान से देखना, M A A B two C two, तो पता है तुम इसको कैसे ट्रीट करो, ए का मतलब ए टू मान लो, तो M A two B two C two, कौन सा A two B two C two, A को आप क्या मान लो, अपन ने अलग से नहीं पढ़ा, मैं इसलिए बता रहा हूं कि मान लो कोई नया आ जाए तो ये नया ही डाल दिया मैंने, अभी तक अपन ने ये नहीं पढ़ा, लेकिन मैं बता रहा हूं कैसे करना है। ए को ए टू मान लो तो A two B two C two जैसा मान लो, कैसा, A two B two C two, इस जैसा मान लो, तो ये ओ आई भी करता है और जी आई दोनों करता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका जी आई भी करेगा और ओ आई भी करेगा, दोनों करेगा ये, ठीक, इस तरीके से चल लिया करो। अगला देखो कितने आसान है, ये है क्या एम, क्या है M A two B two. अब ध्यान से देखना जरा, ये जिंक है और जेड एन क्या बनाता है बेटा, टेट्राहीड्रल। अब ध्यान से, ये अच्छा सवाल है, कई लोग इसमें फंस जाते हैं कि sir M A two B two तो आपने लिखा रखा है, बेटा मैंने स्क्वायर प्लेनर भी लिखा रखा है, आपको ये भी ध्यान रखना। टेट्राहीड्रल है तो जीआई नहीं करेगा और ओआई कोऑर्डिनेशन नंबर चार में तो करता ही नहीं है, ठीक। अगला देखो, ये हो गया एम, ये हो गया ए फोर और ये हो गया बी टू, क्या जीआई करता है और ओआई नहीं करता है। टेबल याद होगी, सारे सवाल बना लोगे आप, कैसे करना वो मैं बताते जा रहा हूं। सवाल नंबर नौ पे आ गया अपन, देखो दो मिनट में। एम ये क्या है बेटा ए फाइव और ये क्या है B, M A five B नहीं करता, बाहर से तो मतलब ही नहीं है तुम्हें, जी आई वाई में बाहर से मतलब नहीं है, बस इस ब्रैकेट से मतलब है, बाहर कुछ भी लगा दो। एम ए फाइव बी बेटा जी आई नहीं करता और A five B O I भी नहीं करता, ठीक है। M A six A five B कुछ नहीं करता, ना जी आई ना ओ आई। अगला देखो जरा क्या है, M A A whole thrice, क्या है ये, एम ई एन क्या है, सिमेट्रिकल डाइडेंटेड, क्या है ये, एम ए होल थ्राइस, बाहर से तो मतलब ही नहीं है, और ये जी आई नहीं करता, ये जी आई नहीं करता, ये क्या करता है, ओ आई करता। अभी मैंने बना के दिखाया तो था आपको, देखो जी आई नहीं करता, ओ आई करता, देखो M A A whole thrice exhibit O I, G I नहीं करेगा, ओ आई करेगा ये, समझ गए। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे। और अंत में हम आपसे बस अपने दिल की बात कहना चाहते हैं, क्या यहां तक आए आपने पूरा कोऑर्डिनेशन हमसे पढ़ा और आज आपने एकदम जबरदस्त Isomerism रेडी कर लिया अपना, ठीक है। उसके लिए आपको बहुत बड़ा वाला, इतना बड़ा, कितना, इतना बड़ा वाला thank you, ठीक। तो आपने कोऑर्डिनेशन कंपाउंड कवर कर लिया, Isomerism एक अपना बच रहा था जिसमें आपको बहुत डर लगता है, I hope अब आपको डर नहीं लगेगा, है ना। तो बहुत अच्छे से इसको तैयार करना, मैंने सारी चीजें कोशिश करी कि समझ में आए आपको, मॉडल्स वगैरह से बताया मैंने तो समझ में आ गया होगा, ठीक। जितने भी एग्जाम्पल मैंने लिए हैं अंदर, वो जो लास्ट वाली टेबल है बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको बना के चिपका लेना, कैसे अप्लाई करना है, दस क्वेश्चन मैंने करा दिया आपको, अब आप खुद से पीवाई क्यू वगैरह कर लेना, है ना।
सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के जितने भी हैं सारे बन जाएंगे आपसे, कोई दिक्कत नहीं, सारा बन जाएगा Isomerism, टेंशन ही नहीं लेनी आपको Isomerism में, ठीक। स्ट्रक्चरल Isomerism के क्वेश्चन तो इतने आसान होते हैं, आप दो चार क्वेश्चन बना के देखना, खुद ही समझ में आ जाएगा आपको। जैसे एम्बिडेंट लिगेंड दिख जाए, लिंकेज Isomerism, दो बॉक्स दिख जाए COORDINATION Isomerism, पानी से खेलो हाइड्रेट Isomerism, ठीक है, काउंटर अलग अलग आयोनाइजेशन Isomerism. दिक्कत कहाँ आती है जी आई वाई में, इसलिए मैंने ज्यादा फोकस उस पर किया है, ठीक। तो सारे क्वेश्चन बना लेना बढ़िया तरीके से। अब हम नया चैप्टर अगला स्टार्ट करेंगे, आपको पता ही है कौन सा वाला, वही वाला, ठीक है, जिसको पता बता देना कौन सा वाला स्टार्ट होने वाला है, ठीक। चलो मिलते हैं फिर अपन नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ओके बाय। बहुत खाना है मुझे आज।